गुड आफ्टरनून, बहुत बढ़िया, आप सबको आवाज आ रही है? हाँ बहुत अच्छे। चलो हेलो एवरीवन, मेरा नाम हिमांशु गुप्ता है और physics wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम लोग एक और lecture डिस्कस करने जा रहे हैं। आज हम लोग ray optics का सेकंड lecture पढ़ेंगे, जिसमें आज हम किसके बारे में बात करेंगे भाई? आज हम लोग reflection from spherical mirror के बारे में पढ़ेंगे। पूरा का पूरा हम सारा spherical mirror आज के lecture में कवर करेंगे, सारी चीजें समझेंगे, हर चीज को फील करेंगे और मैं आपको कई सारे विजुअलाइजेशन भी दिखाऊंगा, कई सारे आपको सिमुलेशंस दिखाऊंगा जहां पर आप रिफ्लेक्शन को फील कर पाएंगे, आपको ये समझ में आएगा कि चीजें रिफ्लेक्ट हो रही हैं, वो किस तरीके से काम कर रही हैं, हर चीज का मतलब क्या होता है, आज हम वो चीजें देखेंगे। ठीक है भाई, चलो सभी लोग आ गए, बहुत बढ़िया। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आज के lecture में हम लोग क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं, तो आज के lecture में spherical mirror का कंस्ट्रक्शन बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे। अगर आपने अभी तक spherical mirror बिल्कुल नहीं पढ़ा है, मान के चलो यार टेंथ स्किप करके आ गए, नहीं पढ़ा टेंथ में, ठीक है, बिल्कुल नहीं पढ़ पाए टेंथ में, या टेंथ का सब कुछ भूल गए हैं, तो उस केस में भी आपको सब कुछ समझ में आएगा। हर एक चीज मैं जीरो से उठाऊंगा और सारी चीजें हम चीजों को समझेंगे, किस तरीके से डेरिवेशन होते हैं वो करेंगे। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम चीजें देखेंगे, कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं जिनके एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। ठीक है भाई, चलो तो सबसे पहले कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करेंगे, फिर हम ray diagram के रूल समझेंगे कि ray diagram के रूल्स क्या होते हैं, Mirror formula इसको डिराइव करेंगे और ये Mirror formula काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, और इसके बाद हम लोग प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस की। ठीक है, तो सबसे पहले कंस्ट्रक्शन spherical mirror का क्या होता है। ठीक है, कोई भी spherical mirror, अभी ध्यान देना हम सिर्फ और सिर्फ spherical mirror की बात कर रहे हैं। spherical mirror दो टाइप के, पहला है आपका कॉन्केव मिरर और दूसरा है कॉन्वेक्स मिरर। ठीक है, अब जरा देखिएगा दोनों मिरर रियल लाइफ में किस तरीके से दिखाई देते हैं, पहले ये देख लेते हैं कि दोनों मिरर्स का मतलब क्या है और मिरर से रिलेटेड सारी टर्मिनोलॉजीज को हम लोग समझ लेते हैं। ठीक है, तो मिरर से रिलेटेड अगर मैं सबसे पहले आपको बात करूं, सभी लोगों को ये दिखाई दे रहा है या नहीं दे रहा है? ठीक है भाई, सब लोगों को क्लियरली दिखाई दे रहा है ये चीज? जरा देखिएगा, मैं यहां पर पूरा थ्री डी व्यू आपके सामने लेकर आया हूं, किसका? कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर का, दोनों का थ्री डी व्यू है। ठीक है भाई, आ रहा है या नहीं आ रहा सबको समझ में? चलो तो जरा देखिएगा, हम मिरर से रिलेटेड जितनी भी टर्मिनोलॉजी है मैं आपको वो समझा देता हूं। अगर आप नोटिस करेंगे, ऊपर वाला आपका क्या है? कॉन्केव मिरर है। ये सॉसर जैसा आपको दिख रहा है, देखो ये कैसा है, this is your concave mirror. ठीक है भाई, और नीचे वाला आपका कैसा है? कॉन्वेक्स मिरर है।
Concave mirror and convex mirror. सबसे पहले बात कर लेते हैं कॉन्केव मिरर की, ठीक है। जो जो चीजें कॉन्केव मिरर के लिए होंगी वो सारी की सारी चीजें कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी ट्रू होंगी, कोई अंतर नहीं आने वाला, ठीक है। चलो भाई, तो सबसे पहले कॉन्केव मिरर में बात कर लेते हैं पोल की। अच्छा देखिएगा, ये जो सरफेस है, हम लोग जनरली जो पढ़ते हैं ना वो सिर्फ और सिर्फ साइड व्यू पढ़ते हैं। ये बेसिकली थ्री डी व्यू है। आप अगर नोटिस करें, देखो भाई ये क्या है, ये थ्री डी व्यू है, आपको दिख रहा है सॉसर टाइप का शेप है, this is a three D view. और अब अगर आप एक चीज नोटिस करना, यहां पर इस वाले का आप साइड व्यू कैसे देखते हो, इसका साइड व्यू आप इस तरीके से देखते हो, ठीक है। साइड व्यू आपको इस तरीके से दिखाई देता है। और इस साइड व्यू में आप अगर नोटिस करोगे तो आप जब मिरर को देखते हो तो आपको जो मिरर, जो रे डायग्राम दिखाई देता है वो सिर्फ ये वाला व्यू दिखाई देता है। आपको जो रे डायग्राम दिखाई देता है वो सिर्फ और सिर्फ ये वाला व्यू दिखाई देता है, ठीक है भाई। तो अब आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि ये इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये साइड व्यू है, साइड से आपको इधर से देख रहे हो तब आपको दिख रहा है, ठीक है भाई। चलो अब अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो जरा देखिएगा, कंस्ट्रक्शन के बारे में बात कर रहा हूं मैं। एक spherical mirror में हम क्या-क्या चीजें डिफाइन करते हैं। सबसे पहले स्फेरिकल इस मिरर का सेंटर के बारे में बात करते हैं। तो मिरर के सेंटर को क्या बोलते हैं, पोल। आप नोटिस करना केवल और केवल कॉन्केव मिरर को, जरा देखो, अब मैं सिर्फ और सिर्फ कॉन्केव मिरर की बात कर रहा हूं। तो कॉन्केव मिरर को अगर आप नोटिस करेंगे तो आपको ये दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस मिरर का जो सेंटर है ये, इसको हम बोलते हैं क्या, पोल बोलते हैं, ठीक है। तो सेंटर ऑफ, यानी कि geometrical centre of this mirror is known as pole. ये वाला जो पॉइंट होगा, ये वाला जो पॉइंट होगा, this will be known as pole, ठीक है। तो ज्योमेट्रिकल सेंटर क्या हो जाएगा आपका, पोल हो जाएगा। और एक चीज, सारी की सारी, भाई ये मिरर आपको किसी स्फीयर का पार्ट दिखाई दे रहा है, भाई ये मिरर जो है, ये मिरर आप समझिएगा ये किसी स्फीयर का पार्ट होगा। मतलब अगर मैं ये स्फीयर कुछ ऐसा होता जिससे मैंने ये तोड़ करके ये मिरर लेकर के आया हूंगा, क्या ये बात समझ में आ रही है? तो उस स्फीयर का जो सेंटर होगा, that centre will be known as centre of curvature, ठीक है। अभी मैं सभी की डेफिनेशन लिखवाऊंगा, थोड़ा सा पेशेंस रखें बस। अभी पहले ये देखो कि हर एक चीज क्या-क्या हम डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। पोल क्या था, पोल समझ में आ रहा है भाई, पोल इसका मिरर का सेंटर था, इस वाले मिरर का। देखो थोड़ा सा भाई जूम आउट कर देता हूं तो सो that तुमको ये नीचे वाला भी दिख जाए। कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर में सिर्फ कितना सा अंतर है भाई, ये देख लो। कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर में जो अंतर है वो ये है कि एक मिरर का इस टाइप, इस टाइप का है, एक कटोरी इस टाइप की है, मतलब क्या अंदर वाला सरफेस आपका ये रिफ्लेक्टिंग है, और दूसरे के लिए क्या है, बाहर वाले सरफेस को रिफ्लेक्टिंग किया गया है। रिफ्लेक्टिंग कैसे करते हैं, एक स्फीयर को हम सिल्वर से पॉलिश करते हैं और उसके ऊपर एक पेंट कर देते हैं सो that वो सिल्वर जो है करोड़ ना हो, ठीक है। तो बेसिकली जिस साइड सिल्वर से आप टकराएगी वो क्या है, हम क्या वो उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टिंग सरफेस। अब रिफ्लेक्टिंग सरफेस में एक चीज नोटिस कीजिएगा, यहां पर कहां गया, अरे छोटा क्यों हो रहा है भाई, चलो भाई थोड़ा सा और जूम इन कर लेता हूं। अब जरा देखिएगा, मैंने इस मिरर पर, ये कौन सा मिरर है, कॉन्केव मिरर। कॉन्केव मिरर पर मैंने कौन सी रेज इंसिडेंट करी है, ये आपको दिखाई दे रहा है, सारी रेज टकरा रही हैं। जो कॉन्केव मिरर पर जो ये रेज टकरा रही है, ये कौन सी रेज टकरा रही है, पैरेलल रेज टकरा रही हैं, ठीक है। और ये पैरेलल रेज कहां जाकर के मिल रही हैं, ये जो पैरेलल रेज टकरा रही हैं, ये पैरेलल रेज कहां जाकर के मिल रही हैं, तो पैरेलल रेज बेसिकली टकराने के बाद मिरर से टकराई और इस जगह जाकर के मिली। जिस जगह पैरेलल रेज मिलती हैं उसको हम क्या बोलते हैं, इस मिरर का फोकस। और ये मिरर जिस, देखो ये आपको दिख रहा है, दिस इज दी रेडियस, ठीक है, दिस इज दी रेडियस। बेसिकली ये मिरर जिस स्फीयर का पार्ट था, ये वाला मिरर, ये वाला मिरर जिस स्फीयर का पार्ट था उस स्फीयर का ये सेंटर है, centre of curvature, this is focus. Centre से ज्वाइन किया तो भाई, अच्छा एक बात बताओ, किसी भी स्फीयर को सेंटर से आप जो भी ज्वाइन करोगे ये रेडियस होगी, और ये रेडियस कैसी होती है, इस सरफेस के परपेंडिकुलर। बेसिकली रेडियस क्या है, बेसिकली रेडियस आपको क्या काम कर रही है, ये नॉर्मल का काम कर रही है। मैंने आपको बोला था लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, पिछली क्लास में बोला था लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा वैलिड होते हैं या नहीं होते हैं, बोलो भाई, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा वैलिड होते हैं। और अगर लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा वैलिड होते हैं तो ये देखो, ये वाला एंगल ये नॉर्मल है, ये वाली रे कौन सी है, इंसिडेंट रे है, ये वाली रे कौन सी है, रिफ्लेक्टेड रे है। Angle of incidence is always equals to angle of reflection. यहां पर भी आपका सारे के सारे angle laws of reflection valid हो रहे हैं। हाँ भाई बिल्कुल, वेरी गुड, मतलब सभी लोग सारी टर्मिनोलॉजी समझ रहे हैं। अब तो आपको क्या क्या समझ में आ गया, सेंटर ऑफ कर्वेचर, फोकस, और इसका जो सेंटर था दैट वाज पोल, और इन तीनों को जो ज्वाइन करने वाली लाइन है इसको हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है, तो मुझे लगता है यह भी चीज आपको समझ में आ गई। इसके अलावा इसके अंदर एक और चीज है, ये मिरर कितना बड़ा या छोटा है, मिरर का साइज अगर आप नोटिस करो तो मिरर का साइज, मैं थोड़ा सा व्यू पॉइंट चेंज कर रहा हूं, जरा देखिएगा। मिरर का साइज जो है, ये वाली जो लेंथ है, ठीक है, ये वाली जो लेंथ है, ये डायमीटर जो है, this diameter is known as aperture. कई बच्चों को अपर्चर और रेडियस ऑफ कर्वेचर में कंफ्यूजन होता है, ठीक है। बेसिकली अपर्चर क्या है, उसका डायमीटर। आप जैसे सोचो एक चम्मच है, चम्मच का जो डायमीटर है दैट इज योर अपर्चर। गोल चम्मच है, चम्मच का डायमीटर इज योर अपर्चर, और वो चम्मच जिसका सेंटर हो यहां पर है, ठीक है, दैट इज आप योर सेंटर ऑफ कर्वेचर। मुझे लगता है कि अब तुम लोगों को यह बात समझ में आ गई होगी, ठीक है भाई। और इसी का दोनों साइड देखो, कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर, दोनों चीजें आपको समझ में आ रही हैं, आ रही हैं या नहीं आ रही भाई बताओ? बहुत अच्छी बात, गुड गुड। अब तुम लोगों को अपर्चर भी समझ में आने लगा, सारी बातें अब तुम लोगों को समझ में आ रही हैं, वेरी गुड, ठीक है भाई। तो अब जरा देखिएगा, मैं इसी डायग्राम में, अब मैं वापस आ रहा हूं इसी डायग्राम पर, ठीक है। अब ये टू डी व्यू है भाई, थ्री डी व्यू हम देख चुके, बार बार थ्री डी व्यू थोड़ी बनाएंगे, ठीक है। तो टू डी व्यू में हमने क्या बोला है, टू डी व्यू में मैंने आपको ये वाला पॉइंट बोला है, this is your focus, this is your centre of curvature, ये आपका दिस वाज योर अपर्चर, ये वाला डायमीटर, ठीक है, दिस साइड ये वाला, ये क्या था, दिस वाज योर अपर्चर, ठीक है, और ये वाला पॉइंट क्या था, ये आपका पोल था। सारी की सारी चीजें कॉन्वेक्स मिरर में भी होंगी, ठीक है, कॉन्वेक्स मिरर में भी सारी की सारी यही बातें हो रही होंगी। अब एक चीज और नोटिस कीजिएगा, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच का डिस्टेंस, इसको हम क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर। फोकस और पोल के बीच का डिस्टेंस, इसको क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ, ठीक है। तो आपको अब ये सारी चीजें समझ में आ रही हैं। इन्हीं चीजों के बारे में अब मैं बात करता हूं, इसके सबकी डेफिनेशन कैसे लिखेंगे भाई, ठीक है। चलो, तो सबसे पहला पोल, तो पोल इज क्या है, पोल आपकी बात, पोल की बात कर लेते हैं भाई। तो पोल क्या है आपका, pole is geometrical centre of the spherical mirror. Spherical mirror के ज्योमेट्रिकल सेंटर को हम क्या बोलते हैं, पोल बोलते हैं। इसको हम किससे रिप्रेजेंट कर रहे थे, पी से। जरा देखो ये वाला पॉइंट, इसको हमने बोला है पोल, ये वाला, this point is known as pole. मैंने आपको जब थ्री डी में दिखाया था, यहां पर पोल कौन सा था, इसका जो ये आपकी डिश दिख रही है, ये आपको जो तश्तरी सी दिख रही है, इसका जो सेंटर है, जरा देखो अगर आप पीछे से देखोगे तो यहां पर आपको जो दिखेगा ये वाला सेंटर, आगे से इधर, अब देखो ये वाला पॉइंट, ये वाला आपका क्या हो जाएगा, पोल हो जाएगा, ठीक है भाई। चलो, तो पोल हमें समझ में आ गया। अगला प्रिंसिपल एक्सिस, अभी प्रिंसिपल एक्सिस से पहले centre of curvature. Centre of curvature क्या है, centre of curvature is the point जो कि सेंटर पर लाएगा, जिससे इसका ये मिरर बना होगा, ठीक है भाई, गुड, वेरी गुड, सबका सबको समझ में आ रहा है, बहुत अच्छी बात, वेरी गुड, ठीक है। चलो भाई, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है, it is the centre of sphere of which the mirror surface is a part, ठीक है, ये वो सेंटर है भाई जिसका यहाँ पे क्या था, मिरर का सरफेस पार्ट था। तो मुझे लग रहा है बहुत अच्छे, बहुत अच्छी बात, सब लोगों को भाई लैंग्वेज भी समझ में आ रही है। आप देखो भाई लैंग्वेज आप बना सकते हैं, कोई इसमें वो चीज नहीं है, बस आपको टेक्निकली चीजें सही लिखनी है, कुछ कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। पोल क्या है, ज्योमेट्रिकल सेंटर है, और जिस सरफेस का वो, जिस सरफेस का सेंटर है उसको हम क्या बोलते हैं, radius of centre of curvature. अब जरा देखिएगा प्रिंसिपल एक्सिस क्या होगी, क्या मैं ऐसे डिफाइन कर सकता हूं प्रिंसिपल एक्सिस को, the line joining pole and centre of curvature, the line joining pole and centre of curvature is known as principal axis. Line joining pole and centre is known as principal axis. लिख दो भाई। तो it is the principal axis को कैसे डिफाइन करूंगा, it is the line joining pole and centre of curvature. ठीक है, चलो भाई आया समझ में यहां तक, कोई दिक्कत नहीं। अगला रेडियस ऑफ कर्वेचर, क्या डिफाइन करोगे रेडियस ऑफ कर्वेचर, बोलो कैसे डिफाइन करोगे? अरे कहां गया, ये रहा, बताओ भाई, थोड़ा सा दिमाग लगाना। रेडियस ऑफ कर्वेचर ये कैसे डिफाइन करोगे अगर तुमको डिफाइन करना होगा? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ठीक है, लाइन ज्वाइनिंग, अब देखो क्या बोलूंगा, it is the distance of centre of curvature from pole. Pole की, पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर की जो डिस्टेंस होगी उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे रेडियस ऑफ कर्वेचर। सब डिफाइन करते जाओ, ठीक है। तो it is the distance between pole and centre of curvature. ठीक है, पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच के डिस्टेंस को हमने बोल दिया। अगला क्या है भाई, फोकस। फोकस क्या होगा बोलो? आपने अभी अभी देखा था यहां पर जो सारी पैरेलल लाइट रेज आ रही थी ये एक जगह जाकर के मिल रही हैं। जरा दिख रहा है ये तुमको, जितनी भी पैरेलल लाइट रेज आ रही हैं ये तुमको सेंटर पर जाकर के मिलती हुई दिखाई दे रही हैं या नहीं दे रही हैं? तो अगर सेंटर पर जाकर के मिलती हुई दिख रही हैं वो उसी पॉइंट को क्या बोलते हैं, फोकस या प्रिंसिपल फोकस। तो focus is the point, it is the point where parallel rays, parallel rays meet और after reflection और मैं सबका लिख भी रहा हूं, आफ्टर reflection किसके लिए, फॉर कॉन्केव mirror. देखो भाई ये भी बता देना, ठीक है, where meet after reflection और appear to diverge from, appear to diverge from, ये किसके लिए है, this is for convex mirror. तो भाई मैंने दोनों के लिए बात कर ली। कॉन्केव mirror के लिए तो रेस क्या हो रही थी, जरा देखना, टकराने की बात क्या हो रही है, ये मिल रही है। लेकिन अगर आप कॉन्वेक्स mirror को देखो, कॉन्वेक्स mirror क्या है, देखो भाई ये कॉन्वेक्स mirror से जो रेज आकर के टकरा रही हैं, ये टकराने के बाद क्या हो रही हैं, ये टकराने के बाद मिल रही हैं या दूर भाग रही हैं एक दूसरे से, ये टकराने के बाद एक दूसरे से दूर भाग रही हैं। तो जिस पॉइंट पर ये जाती हुई मिलती हुई लगती, ऐसा नहीं लग रहा है कि इस वाले पॉइंट से आ रही हैं, यहां से डाइवर्ज हो रही हैं, तो इसी पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, फोकस। ठीक है, तो कॉन्केव mirror के लिए वहां पर वाकई में मिल रही थी, कॉन्केव mirror के लिए देखो यहां पर वाकई में मिल रही हैं, क्या तुमको ये दिखाई दे रहा है? कॉन्केव mirror के लिए कहां गया कॉन्केव mirror, ये रहा। कॉन्केव mirror के लिए यहां पर रेज वाकई में मिल रही है, देखो मिलती हुई दिख रही है कि नहीं दिख रही है, ठीक है। लेकिन कॉन्वेक्स mirror के लिए, कॉन्वेक्स mirror के लिए रेज यहां से दूर जाती हुई लग रही हैं, लग रही है कि नहीं लग रही? देखो ऐसा लग रहा है टकराने के बाद दूर जा रही है यहां से, ठीक है, इसको हम बोलते हैं फोकस। चलो भाई, point where parallel rays meet after reflection या appear to diverge from for convex lens, ठीक है। कॉन्केव mirror और कॉन्वेक्स mirror में इन दोनों के एक और नाम भी है, ठीक है। This is concave mirror, ये तो पहचान जाओगे ना, कई बच्चे ऐसे भी होंगे भाई, कुछ गरीब ऐसे भी होंगे जो ये भी नहीं पहचान पाते होंगे, सर हमें बड़ा कंफ्यूजन होता है कि कौन सा mirror कॉन्केव है और कौन सा mirror कॉन्वेक्स है, सर मैं भूल जाता हूं या मैं समझ में नहीं आ पाता है, ठीक है भाई। देखो कॉन्केव नाम में ही क्या जुड़ा हुआ है, अगर तुम पहचानो तुम्हें नाम में ही केव दिखाई दे रहा है। अगर आने वाली लाइट रे, अगर आने वाली लाइट रे केव पर टकराती है, केव गुफा, केव पर टकराती है, that is concave. अगर बल्ज आउट पोर्शन यानी बाहर वाले पोर्शन पे टकराती है, that is convex, ठीक है भाई। चलो अब अगर ये समझ में आ गया, और एक चीज नोटिस करना, पैरेलल लाइट रेज जब आ रही हैं, ये पैरेलल लाइट रेज reflection के बाद फोकस से पास हो रही हैं, ठीक है, कॉन्केव mirror में वाकई में पास हो रही हैं, और कॉन्केव mirror इस, अच्छा दो रेज, एक चीज कॉन्केव mirror का एक और नाम, इस mirror को हम कभी-कभी कन्वर्जिंग mirror भी बोलते हैं, Converging mirror. Sir ये कन्वर्जिंग mirror क्यों बोलते हैं? कन्वर्जिंग mirror इसीलिए बोलते हैं कि जो दो रेज पैरेलल जा रही थी, रेल की पटरी जो पैरेलल जा रही थी, उनको एक दूसरे से मिला दिया इस मिरर ने, तो उनको हम क्या बोलते हैं? कन्वर्जिंग mirror, ठीक है। और कॉन्वेक्स mirror को कभी-कभी हम डाइवर्जिंग mirror भी बोलते हैं। सर इसको डाइवर्जिंग mirror क्यों बोलते हैं? सेम वही लॉजिक, मुझे लगता है अब तुम इतने समझदार हो कि तुम खुद से बता दोगे कि भाई ये रेज यहां से दूर जाती हुई लग रही हैं, तो इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं? डाइवर्जिंग mirror बोलते हैं, ठीक है भाई। देखो जो रेज पैरेलल आ रही थी उनको क्या कर दिया इसने? डाइवर्ज कर दिया है, ठीक है। तो डाइवर्जिंग mirror और कॉन्वर्जिंग mirror भी नाम है, तो कंफ्यूज मत हो जाना कि सर ये कहां से, तो हमने पढ़ाया ही नहीं आपने, ठीक है, दोनों बातें सेम है। चलो भाई, फोकल लेंथ, फोकल लेंथ को क्या डिफाइन करोगे? Sorry, focal length distance between, अरे यार ये तो बच्चे जैसी बात हो गई। This is distance between pole and principal focus, ठीक है। और फोकल प्लेन क्या होता है? अब फोकल प्लेन बेसिकली बात आती है थ्री डी में बात आ गई, ठीक है, जरा समझिएगा। फोकल प्लेन होता है, अगर मान के चलो आपने कहा सर ये आपका कॉन्केव mirror है, हमने यहां पर पैरेलल लाइट रे डाली, जो मैंने पैरेलल लाइट रे डाली थी वो कहां मिली? वो हमारी सर फोकस पर जाकर के मिली। तुम जो बोल रहे हो वो बिल्कुल सही बोल रहे हो, तो भाई ये सर फोकस पर जाकर के मिली, ठीक है। अब मैंने कहा यार पैरेलल लाइट रे डालने का यही एक तरीका थोड़ी होता है। सोचो मैं पैरेलल लाइट रे ऐसी भी तो डाल सकता हूं कि दो पैरेलल लाइट रेस कुछ ऐसी इंसिडेंट करा दी, एक ऐसी और एक ऐसी। अब ये लाइट रे कहां जाकर के मिलेंगी? तो ये लाइट रे एक ऐसे प्लेन में जाकर के मिलेंगी जो कि इसके परपेंडिकुलर है, ठीक है, यहां पर कहीं जाकर के मिलेंगी। और इस प्लेन को भाई जरा समझना, थ्री डी में बात कर रहा हूं मैं, मैं बात कर रहा हूं किसमें? थ्री डी में। तो थ्री डी में यहां पर जो एक प्लेन जनरेट होगा ऐसा कुछ which is perpendicular to the principal axis, ठीक है, एंड पासिंग थ्रू फोकस। तो बेसिकली फोकस से पास होने वाला, एंड इस प्लेन को हम बोलते हैं फोकल प्लेन, ठीक है। तो ये वाला थ्री डी में मतलब क्या? थ्री डी में अगर आप देखो, अगर मैं यहां से परपेंडिकुलर ऐसा एक प्लेन ड्रॉ कर दूं, ऐसा एक प्लेन ड्रॉ कर दूं जो जिसके यहां पर ये लाई कर रहा है, ठीक है, ये लाई कर रहा है, इस प्लेन को हम बोल रहे हैं फोकल प्लेन। क्या ये बात समझ में आ रही है? This plane is known as focal plane. अरे भाई समझ में आया कि नहीं आया? बोलो, आ गया कि नहीं आ गया?
गुड गुड, चलो बहुत अच्छी बात, ठीक है। तो अब हमको ये समझ में आ गया फोकल प्लेन किसको बोलते हैं। Focal plane lies perpendicular plane, तो मैं लिख देता हूं, मैं इस डेफिनेशन में भी लिख देता हूं, ठीक है, क्योंकि तुम लोग मानोगे नहीं, ठीक है। Focal plane, plane perpendicular to principal axis, principal axis को मैं पीए लिख रहा हूं, ठीक है, and passing from focus, passing from principal focus या फोकस, ठीक है। तो अगर तुम्हें डेफिनेशन पूछ ले तो अब बात समझ में आ जाएगी, सारी डेफिनेशन लिखाओगे, ठीक है। कोई अपर्चर पूछ ले तो aperture is the diameter of the spherical surface of mirror, ठीक है। चलो भाई, तो अब ये भी समझ में आ गया। हम्म, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं। गुड गुड, ठीक है, ओके भाई, समझ में नहीं, मजा आया? हाँ बिल्कुल मजा आएगा, सब चीजें एक एक चीज फील आएगी कि हम क्या पढ़ रहे हैं और क्यों पढ़ रहे हैं। और अब मैं बात करने जा रहा हूं पूरे के पूरे ray optics की जान की। इसके बिना ray optics बोलना भी गलत होगा। आप जो भी चीज, जो भी फॉर्मूला लगा रहे हो, सभी के सभी के सामने एक एक अप्रोक्सीमेशन है, that is paraxial rays. ये पैरेक्सियल रेज क्या होती हैं, क्या मुझे कोई बताएगा? बोलो भाई, ये पैरेक्सियल रेज क्या होती हैं? पैरेक्सियल रेज, ओके, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। पैरेक्सियल रेज वो रेज होती हैं which are very near to the principal axis and make small angle with the principal axis, ठीक है। तो rays very near to principal axis, principal axis which makes very small angle with the principal axis, ठीक है। सर ये क्यों, आखिर ऐसा क्यों सर, इनको हम क्यों डिफाइन कर रहे हैं sir, rays, uh, very near to ये आखिर क्यों बोल रहे हैं? बेसिकली जरा समझना, रियल लाइफ में और आइडियल लाइफ में कुछ अंतर होते हैं, ठीक है। रियल लाइफ में जब आप चीजों को फोकस करते हो, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया कि भाई एक मिरर से, एक मिरर से जब ये रेज टकराती हैं तो क्या हो रहा है, तो रेज कैसी हो रही हैं, तो रेज सर, सर एक फोकस से पास हो रही हैं, ठीक है। अच्छा, मैंने तुम्हें जब दिखाया तो मैंने कुछ ऐसी रेज इस पे इंसिडेंट कर, कर दी थी। मैंने क्या किया था, मैंने कहा भाई एक रेज इंसिडेंट हो रही है, ऐसी रे इंसिडेंट हो रही है, टकराने के बाद वो रे कहां जा रही है सर, वो टकराने के बाद वो रे इधर जा रही है। दूसरी रे ऐसी इंसिडेंट हो रही है सर, टकराने के बाद वो रे कहां जा रही है सर, टकराने के बाद वो रे इधर जा रही है। ये सारी रेज। अच्छा, मैं अभी तक ये मान के चल रहा था कि इसका मतलब यह है कि अगर टकराने के बाद तीसरी रे ऐसी जाएगी तो वो भी कहां से पास होगी, पैरेलल रे फोकस से पास होगी। ये बेसिकली आइडियल सिनेरियो है, ठीक है। असली लाइफ में जब आप देखोगे तो ये जो सारी रेज हैं ये एक पर्टिकुलर पॉइंट से पास नहीं होती हैं, ये रेज क्या होती हैं, कुछ एक सेप, एक ऐसे एरिया से पास होती हैं। अगर आप रियल लाइफ में आप नोटिस करोगे, ठीक है, तो ये रेज क्या होती हैं, कुछ एक ऐसे एरिया से पास होती है, मतलब एक शार्प पॉइंट से पास नहीं होती, there is no sharp point, ठीक है। और अगर शार्प पॉइंट नहीं मिलता, मतलब ये कहां से पास हो रही है, इस रीजन से पास हो रही है, मतलब बाकी रेज भी आप डालोगे ना तो कोई इधर से निकल रही है, कोई रे इधर से निकल रही है, तो एक शार्प पॉइंट से नहीं निकलती है, ठीक है। ये क्या है, ये रियल लाइफ की हकीकत है भाई। रियल लाइफ में हम जो ray optics पढ़ते आ रहे हैं, वन अपॉन यू, आपने अगर mirror formula, lens formula class tenth में पढ़े होंगे, वो हर जगह अप्लाई नहीं होते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब सर वो कब अप्लाई होते हैं, वो अप्लाई होते हैं पैरेक्सियल रेज के लिए। मतलब क्या, one upon U is equal plus one upon V is equal to one upon F, जो कि आप Mirror formula पढ़ते हैं, वो सारी रेज के लिए एप्लीकेबल नहीं होता है भैया। वो सिर्फ कौन सी रेज के लिए एप्लीकेबल होता है, वो सिर्फ और सिर्फ उन रेज के लिए एप्लीकेबल होता है which are very near to the principal axis, जो रेज प्रिंसिपल एक्सिस के लिए के एक्सिस के बहुत नजदीक होती हैं, ये वाली रेज, ये वाली rays, these are the paraxial rays, इनके लिए Mirror formula अप्लाई होता है, इन वाली रेज के लिए ये वाला फॉर्मूला अप्लाई नहीं होता है। तो अगर किसी के दिमाग में कुछ आ जाए, ठीक है भाई, अगर किसी के दिमाग में कुछ आ जाए तो समझ जाना ये वाली these rays are paraxial rays. तो पैरेक्सियल रेज कौन सी होती हैं, which are very near to the principal axis, ये वाली। और ये रेज जब टकराती हैं तो ये रेज एक शार्प पॉइंट पर मिलती हैं, ये रेज एक शार्प पॉइंट पर मिलती हैं, ठीक है। तो ये रेज तो मिलती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये रेज भी यहां पे मिलेगी, नहीं, ये रे कहीं और जाके मिलेगी, ठीक है। तो these are not the paraxial rays. तो अब तुमको ये बात समझ में आ गई पैरेक्सियल रेज किसके लिए, जितने भी फॉर्मुलेस, चाहे वो Mirror formula हो चाहे वो लेंस फॉर्मूला हो, जो भी तुम फॉर्मूले पढ़ोगे वो सिर्फ और सिर्फ इस रीजन के लिए ट्रू है, ठीक है, ये वाले रीजन। तो समझ में आया मैंने क्यों बोला ये इतने इंपॉर्टेंट क्यों है, ठीक है, पैरेक्सियल रेज इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि बाकी के लिए ये काम ही नहीं करता Mirror formula, ठीक है। बाकी के लिए बहुत सारे एरर होते हैं, बहुत सारे, हम उसके बारे में पढ़ेंगे थोड़ा थोड़ा, ठीक है। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं आइडियल सिनेरियो की। पहले आइडियल पढ़ लें, पहले आइडियल समझ लें, उसके बाद रियल तो अपने आप आ जाएगा, ठीक है।
तो अब ये तुमको समझ में आ गया। अब एक चीज और नोटिस करना पैरेक्सियल रेज में, ठीक है, सिंस ये रेज इतनी पास पास में है तो अच्छा, तो क्या तुमको ये दिख रहा है अगर मैं इस वाले पॉइंट और इस वाले पॉइंट के बीच में डिस्टेंस निकालूं, मतलब क्या है, मतलब समझना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, ये रेज इतनी पास पास में है कि अगर मैं यहां से एक नॉर्मल ड्रॉ करूं, कहां से नॉर्मल ड्रॉ कर रहा हूं मैं, इस वाले पॉइंट से, ठीक है, तुमको ये दिखाई दे रहा है, इस वाले पॉइंट से मैंने नॉर्मल ड्रॉ किया। अच्छा, अगर मैं यहां बोलूं कि यहां पर अगर ये वाला पॉइंट ए है, ठीक है, और यहां से नॉर्मल ड्रॉ करूं तो ये वाला पॉइंट बी है, नॉर्मल वाला पॉइंट बी और पोल, इन दोनों के बीच में कुछ तुम्हें गैप दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? इन दोनों के बीच में तुम्हें कुछ गैप दिख रहा है? अगर ये रे, ये वाली रे और ये वाला ये पॉइंट, ये इसके पास में आता जाए, मतलब ये रे प्रिंसिपल एक्सिस के पास में आती जाए, तो जरा देखना यहां से जो नॉर्मल डाल रहा हूं, इस वाले को अगर तुम बहुत जूम इन करके देखोगे, इसको अगर तुम बहुत जूम इन करके देखोगे तो भी तुमको ऐसा दिखाई देगा, एक सर ये है और सर मिरर आपका कुछ यहां पर है, तो इन दोनों के बीच में गैप क्या है? इन दोनों के बीच में गैप ना के बराबर है, ठीक है। तो इस अप्रोक्सीमेशन का मैं बाद में यूज करूंगा कि किसी भी पॉइंट से यहां से मैंने नॉर्मल डाला तो वो लगभग लगभग पोल पर ही पास हो रहा है, ठीक है भाई। तो हम इसको बड़ी बाद में हम भाई अप्रोक्सीमेशन लगाएंगे ना, तो वहां पर हम यूज करेंगे, ठीक है। तुम लोगों को पैरेक्सियल रेस का इंपॉर्टेंस समझ में आया कि नहीं आया? यस या नो में जवाब दो भाई, हाँ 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 बोलो, आया कि नहीं आया, जल्दी जल्दी बताओ भाई। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, आ गया, सबको समझ में आ गया। तो अब मुझे लगता है कि अब तुम लोगों को पैरेक्सियल रेस का इंपॉर्टेंस समझ में आ गया है। और अगर तुम लोगों को पैरेक्सियल रेस के समझ में आ गया है तो अब मैं बात कर रहा हूं relation between focal length and radius of curvature. Focal length और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच में क्या रिलेशन होता है, चलो भाई निकाल लेते हैं। एक बात, जो चीज मैं यहां कॉन्केव मिरर के लिए डिराइव करूंगा, तुम ये मत बोलने बैठ जाना सर कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी डिराइव करो, इतना कॉमन सेंस खुद से लगाओ और कभी कभी खुद से भी मेहनत कर लो यार, एक चीज तो तुम भी डिराइव कर लिया करो, ठीक है। चलो मिरर, हमारा दुनिया का सबसे सुंदर मिरर, ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस मैंने तुमको बताया हुआ है कौन सी रेस के बारे में बात कर रहे हैं, पैरेक्सियल रेस। लेकिन यार पैरेक्सियल रेस का डायग्राम इतना छोटा बनता है ना कि वो चीजें समझने में थोड़ा सा मुश्किल हो जाती है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा डायग्राम को इजीली समझाने के लिए, सिर्फ और सिर्फ कन्वीनियंस के लिए मैं इतना दूर दिखा रहा हूं। कोई ये बोल भी मत देना कि सर ये रेस तो बहुत दूर है, सर इन पे अप्लाई नहीं होगा। सिर्फ और सिर्फ कन्वीनियंस के लिए मैं बोलूं या ना बोलूं, मान के रखना कि कौन सी रेस है, पैरेक्सियल रेस है। सिर्फ और सिर्फ पैरेक्सियल रेस के लिए हम बात कर रहे हैं, बाकी रेस के लिए हम बात नहीं करेंगे, ठीक है भाई। चलो रे रे कहां से आकर के टकराएगी, ये रे कहीं फोकस से पास होगी, ठीक है। तो भाई यहां पर तुम्हारा ये वाला क्या, ये वाला पॉइंट क्या होगा, this will be your focus, this is your pole.
ठीक है। अब एक बात बताना, मैंने तुमको बोला था कि फिजिक्स की दुनिया में, मतलब यहां पर जरा समझना, यहां पर लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा वैलिड होते हैं। अगर मैं यहां से एक नॉर्मल ड्रॉ करता हूं, मैंने यहां से एक नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, ये नॉर्मल है, ठीक है। ये नॉर्मल कहां से पास होगा यार? एक स्फीयर का नॉर्मल कहां से पास होता है? एक सर्कल पे आपने नॉर्मल ड्रॉ किया, वो कहां से पास होगा? वो सेंटर से पास होगा कि नहीं होगा? होगा, ठीक है। सर्कल में जो नॉर्मल ड्रॉ कर रहे हैं वो कहां से पास होता है? नॉर्मल से पास होता है। अब तुमको ये समझ में आ गया, ये सेंटर से पास हो रहा है। Angle of incidence is always equal to angle of reflection. I will be always equal to R. मैं लिख रहा हूं I is equals to R, ठीक है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन लिख दिया। अब अगर ये वाला एंगल आई है तो ये वाला एंगल भी क्या होगा? आई। तुम लोग को उम्मीद करता हूं कि तुम लोग को इतनी बेसिक ज्योमेट्री तो आती होगी यार कि अगर दो पैरेलल लाइन है और एक लाइन ऐसे कट कर रही है तो जो ये वाला एंगल होगा वही आपका, सॉरी ये वाला नहीं, कौन सा वाला एंगल था हमारा, ये ये वाला एंगल होगा वही आपका ये वाला एंगल भी होगा। इतनी ज्योमेट्री तो तुमको आती है यार, आती है कि नहीं आती है? बोलो भाई, आती है, ठीक है। चलो अब अगर तुमको इतनी बात समझ में आ गई तो यहां पर देखिएगा आई और आर ये भी बराबर हैं, सारे एंगल बराबर हैं। अब मैं इसको, इसको पॉइंट को नाम दे देता हूं, इस वाले पॉइंट को, इसको मैं नाम दे रहा हूं पॉइंट ए, ठीक है। और मैं यहां से एक नॉर्मल ड्रॉ कर रहा हूं, यहां से मैंने एक नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, ठीक है। इस नॉर्मल का कलर कुछ चेंज कर देता हूं, इसको मैं नाम देता हूं पॉइंट बी, ठीक है। अब एक बात बताना, for paraxial rays A B को मैं ए पी लिख दूं तो कोई अंतर नहीं आएगा। बी और पी के बीच में डिस्टेंस क्या होगा? नेग्लिजिबल होगा या नहीं होगा? बी और पी के बीच में डिस्टेंस नेग्लिजिबल होगा। तो क्या मैं ये लिख सकता हूं for paraxial rays, paraxial rays के लिए A B is almost equivalent to A P and angle I and angle R are very small. ये दोनों एंगल क्या होंगे? बहुत ही छोटे छोटे होंगे, बच्चे बच्चे से एंगल होंगे यार। ये आई और आर में इतने बड़े एंगल दिखा रहा हूं, लेकिन ये चुन्नू चुन्नू से एंगल होंगे, ठीक है भाई, बड़े छोटे छोटे एंगल हैं। आई बात समझ में या नहीं आई? बोलो, अरे बोलो भाई बोलो, आ गई समझ में? चलो, तो मैंने कहा यार ये दोनों एंगल बहुत छोटे हैं। अब जरा बात करते हैं ट्रायंगल की, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सा आप ट्रायंगल के बारे में बात कर लेते हैं। क्या तुमको ये दिख रहा है? अच्छा तुमको पता है ना, अगर ये एंगल आई है, ये आर है, मैं तुम्हें एक एंगल बताना चाह रहा हूं and that angle is, चलो इस वाले ट्रायंगल पर फोकस करना, ठीक है, इस वाले ट्रायंगल पर, और दूसरा इस वाले ट्रायंगल पर फोकस करना। क्या तुमको ये दोनों ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं? ठीक है, दोनों ट्रायंगल में अब जरा देखना ये क्या है, परपेंडिकुलर। अच्छा एक चीज और एक चीज, मुझे लगता है कि तुम लोग तो पुरानी बातें हैं तो तुमको याद रहती हैं यार, तो इतनी बात अगर तुमको याद आ रही है तो शायद तुम्हें ये बात भी याद आ जाए। इस ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल में ये वाला एंगल कौन सा है? Exterior angle. एक्सटीरियर एंगल किसके बराबर होता है? इंटीरियर एंगल के समेशन के बराबर होता है। मतलब ये वाला जो एंगल है, ये वाला angle, this angle will be equal to I plus R, होगा कि नहीं होगा? दिस एंगल थीटा, ठीक है, एक्सटीरियर एंगल, ये वाला एंगल इन दोनों एंगल के समेशन के बराबर होगा। इन दोनों का प्लस इसका एंगल समेशन क्या होगा? 180 डिग्री, और इसको क्या होगा? 180 माइनस थीटा, दोनों इसके बराबर आ जाएंगे, ठीक है। और अगर आई और आर बराबर बराबर हैं तो क्या मैं इस वाले एंगल को 2i लिख सकता हूं? अगर आई और आर बराबर हैं तो इस वाले एंगल को 2i लिख सकता हूं? बोलो, लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? लिख दिया, ठीक है। चलो अब तुम लोगों को यार ट्रायंगल लॉ तो बहुत अच्छे से आता है। ट्रायंगल लॉ, ट्रायंगल लॉ क्या बोलता है सर? सर ट्रायंगल लॉ बोलता है कि टेन थीटा क्या होता है? टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो टेन आई की वैल्यू क्या होगी? ए बी। अच्छा ए बी लिखूं या ए पी लिख दूं, कोई अंतर तो नहीं आएगा, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूं ट्रायंगल लॉ, ठीक है, for triangle A B C, A B C tan I is equal to A B upon B C, and I can also write it as A P upon P C, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इसी तरीके से फॉर ट्रायंगल, फॉर ट्रायंगल, ये छोटा वाला ट्रायंगल, ठीक है, छोटा वाला ट्रायंगल क्या है? A B F, A B F. इसी तरीके से लिख करके आना, पहले ट्रायंगल का नाम लिखना, उसके बाद आपको वो एंगल रिलेशन लिखना, फिर यहां पे ट्रायंगल का नाम, फिर रिलेशन। क्या लिखोगे? Tan two I, tan two I is equals to perpendicular upon base, तो A B upon B F, A B upon B F, या इसको मैं लिख सकता हूं A P upon P F, एक ही बात है, ठीक है भाई। चलो तो मैंने दोनों इक्वेशन लिख दी, दोनों इक्वेशन को क्या करोगे? नंबर दे दोगे। लिखने का तरीका भी देख लो, ठीक है। पहले तो चीज पैरेक्सियल रेस के लिए मैंने ये चीज डिफाइन कर दी है, ठीक है। Angle I equals to angle R, ये क्या लिखोगे तुम? लिख देना लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है, तो चीजों को डिफाइन भी साथ साथ में करते जाना, ठीक है। चलो अब अगर तुमने ये लिख दिया तो अब क्या लिखोगे भाई, सेम वही चीज, मुझे लगता है ये चीज तो तुमने सीखी होगी, फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2, इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 से हम क्या कंक्लूजन निकाल पा रहे हैं। इक्वेशन 1 क्या थी, ये वाली, tan I is equal to AP upon PC, ठीक है। अच्छा मैं अभी फिलहाल बस ये लिख देता हूं, tan I, tan I मैं दोबारा यहां लिख रहा हूं is equal to AP upon P, मैं दोबारा यहां लिख रहा हूं is equal to AP upon PC, ठीक है। और tan 2i is equal to AP upon PF। यार मैंने जो इक्वेशन यहां लिखी थी मैंने दोबारा वहीं लिख दी सो that मेरे पास थोड़ा सा जगह आ जाए, ठीक है। अब जरा देखिएगा, मैंने आपको ये बोला था आई और आर बहुत छोटे हैं, ठीक है, और अगर आई और आर छोटे हैं फॉर स्मॉल एंगल, अब जरा ध्यान से सुनना, लॉजिक क्या लिख रहे हो यहां पर, फॉर स्मॉल एंगल, तो ये लिख देना for small angle tan theta या sine theta is equal to tan theta is almost equal to theta, ठीक है। साइन थीटा, टेन थीटा और थीटा क्या होते हैं, एंगल जब छोटा होता है आपस में बराबर होते हैं। सर ये क्या लॉजिक हुआ, साइन थीटा टेन थीटा आपस में बराबर होते हैं, हमने तो पढ़ा था दोनों अलग अलग होते हैं। तो जरा सुन लेना मेरी बात, ठीक है, अगर तुम थोड़ी सी भी कहानी सुन लोगे तो तुमको ये भी समझ में आ जाएगा। जरा देखना, लेटस से तुम्हारा मैं ट्रायंगल बना देता हूं ये, ठीक है, ये मेरा ट्रायंगल है। चलो भाई, यहां पर ये एंगल क्या है, थीटा, ये क्या है, perpendicular base hypotenuse. Sine theta क्या होता है, perpendicular upon hypotenuse, tan theta perpendicular upon base, दोनों अलग अलग बातें हैं, दोनों अलग अलग रेशियो हैं, ठीक है। अब जरा ध्यान से सुनना, अगर मैं इस ट्रायंगल को छोटा करता जाऊं, मतलब थीटा छोटा करता जाऊं, छोटा करता जाऊं, छोटा करता जाऊं, ठीक है, तो छोटा करता जाऊंगा तो जरा देखना ये क्या हो गया, ये परपेंडिकुलर छोटा होता जा रहा है कि नहीं होता जा रहा, ये जो परपेंडिकुलर है ये बहुत छोटा होता जा रहा है। और अगर ये थीटा इतना छोटा हो जाए, ये थीटा, ये वाला जो थीटा है ये इतना छोटा हो जाए, ये जो थीटा है ऑलमोस्ट बहुत नेग्लिजिबल हो जाए। अच्छा, जैसे जैसे थीटा छोटा होता जा रहा है तुमको ये नहीं दिख रहा, for small theta hypotenuse is almost equivalent to base, hypotenuse is almost equivalent to base. Sine theta क्या होता है, perpendicular upon hypotenuse. Tan theta क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। और अगर ये दोनों आपस में बराबर हो गए तो ये दोनों भी आप ऑलमोस्ट बराबर हो जाएंगे, ठीक है भाई। तो तुमको ये भी समझ में आ गया। तो ये किसके बराबर है, ऑलमोस्ट थीटा के बराबर होते हैं, ठीक है। और एक चीज, एक चीज यहां तुम अक्सर गलती करोगे, ठीक है, theta must be in radians, Must be in radians. Theta किसमें होगा? रेडियंस में होगा यार। मतलब sine 2 degree is not equals to 2। Sine 2 degree को पहले रेडियन में कन्वर्ट करो और उसके बाद आप बराबर करोगे, ऐसे बराबर नहीं करते। ठीक है भाई, समझ में आया कि नहीं आया? चलो तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं? इसको मैं लिख सकता हूं I is equals to AP upon PC, and इसको लिख सकता हूं 2I is equals to AP upon PF। ठीक है, वैल्यू छाप दो भाई यहां पर, फ्रॉम 1 एंड 2 अब फिर से कर लेना। ठीक है, मैं यहां पर ही लिख देता हूं। तो twice of AP upon PC is equal to AP upon PF कर लिया। और जैसे ही तुम ये करो एपी से एपी निपटा देना। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, PC is equal to twice of PF। इसको इधर भेज दिया, इसको इधर भेज दिया। ठीक है, ये आपका क्या आ गया, ये आपका आ गया रिलेशन। ठीक है, और इसको क्या बोलते थे, पीसी को, पोल से सेंटर के डिस्टेंस को क्या बोलते थे, इसको तो तुम आर बोलते थे ना यार। और पोल से फोकस के डिस्टेंस को इसको क्या बोलते थे, फोकल लेंथ बोलते थे। ठीक है, बस छाप दो। देखो पीसी क्या है, R is equal to twice of focal length. Radius of curvature focal length की लेंथ के मुकाबले क्या होता है, डबल होता है। इतनी कहानी समझ में आ गई कि नहीं आ गई, बोलो। ठीक है, अरे कभी-कभी डेरिवेशन आ जाता है बाबू, आता है। बोल रहे हैं ये तो हमने टेंथ में पढ़ा था, डेरिवेशन थोड़ी पढ़ा था टेंथ में। ठीक है, गुड। चलो तो यहां तक की कहानी तो तुमको समझ में आ गई। ठीक है, अब बात कर लेते हैं साइन कन्वेंशन की। और कौन से वाले साइन कन्वेंशन, मैं एक ही साइन कन्वेंशन के बारे में जानता हूं, वही पढ़ूंगा वही पढ़ाऊंगा, that is Cartesian sign convention, Cartesian system. ठीक है, इसमें क्या है, पोल को हम क्या मानते हैं, सेंटर मानते हैं, pole is assumed to be centre. ठीक है, and the direction of incident ray, pole को आपने सेंटर मान लिया। ठीक है, इंसिडेंट रे अगर इस डायरेक्शन में आ रही है, if incident ray is coming this direction, ठीक है, let us say this is the direction of incident ray, this is the direction of incident ray. ठीक है, तो इंसिडेंट रे की डायरेक्शन को हम क्या मानते हैं, पॉजिटिव। पोल को हम क्या मानते हैं, ओरिजिन। ठीक है, तो ये वाली डायरेक्शन क्या हो जाएगी, पॉजिटिव। ये वाली डायरेक्शन क्या हो जाएगी, नेगेटिव। ऊपर वाली डायरेक्शन क्या हो जाएगी, पॉजिटिव। मतलब ये तो तुमने सब पढ़ा है यार, और नीचे वाली डायरेक्शन नेगेटिव, ठीक है। आगे वाला वेरी गुड वेरी गुड, पीछे वाला very bad very bad, very bad नहीं है, नेगेटिव है, ठीक है भाई। चलो आया समझ में। तो कार्टेशियन प्लेन यहां पर अब हमें याद रखेंगे, जिस डायरेक्शन में इंसिडेंट रे जा रही है उस डायरेक्शन को पॉजिटिव मानते हैं और पोल को हमेशा क्या मानते हैं, सेंटर मानते हैं, मतलब ओरिजिन मान लेते हैं। चलो इतनी कहानी तुम लोगों को समझ में आ गई। अब रे डायग्राम, एग्जाम में रे डायग्राम बनाने को आता है, ठीक है, कि सर अगर 5 नंबर का क्वेश्चन आएगा draw a labelled neat ray diagram, तो कैसे बनाते हैं? रे डायग्राम के कुछ रूल्स हैं, ठीक है। पहला रूल समझिएगा, अगर रेज पैरेलल जाती हैं किसके, प्रिंसिपल एक्सिस के, टकराने के बाद वो कहां से पास होती हैं, फोकस से, ठीक है भाई। अच्छा, तो ये रेज कहां से जा रही है, ये जो पैरेलल रेज आ रही है टकराने के बाद कहां पास हो रही है, फोकस से। तो मैं पहले वाले को नाम दे देता हूं नंबर वन। नंबर वन क्या है, rays from an object parallel to the principal axis will pass from focus या प्रिंसिपल फोकस आफ्टर रिफ्लेक्शन। तो ये पहला है, ठीक है, पहला rule, incident rays, incident rays parallel to principal axis, ठीक है, पास थ्रू और पास थ्रू फोकस, ठीक है, फॉर ब्रैकेट में लिख देना फॉर कॉन्केव मिरर, और appear to pass through focus, ठीक है, ये ब्रैकेट में लिख देना किसके लिए, फॉर कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है, आफ्टर रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन होने के बाद जो रेज हैं, जो पैरेलल रेज हैं, कॉन्केव मिरर के लिए फोकस से पास होंगी, और कॉन्वेक्स मिरर है उसके लिए क्या होगी भाई, देखो मैं सेम कलर से लिख रहा हूं, मतलब अगर मैं येलो कलर यूज कर रहा हूं तो येलो वाला डायग्राम ही बना रहा हूं। ये जो रेज हैं these are appearing to pass through focus, ठीक है। चलो भाई पहला रे डायग्राम हो गया, ठीक है। सर इसकी जरूरत क्या पड़ेगी, इसकी जरूरत पड़ेगी जब आपको लेबल नीट डायग्राम बनाने को आएंगे, और मैं अभी आपको दिखाता हूं इसका मतलब क्या है, ठीक है। चलो सेकंड, पहला अगर तुमने ये लिख दिया तो सेकंड क्या है, अगर एक रे फोकस से पास हो रही है, चलो भाई सेकंड वाला देखिएगा, इसको अगर रे यहां से ओरिजिनेट हो रही है और फोकस से पास हो रही है, it is passing from focus, तो ये कैसी हो जाएगी टकराने के बाद? It will become parallel to the principal axis. ये कैसी हो गई? प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो गई, ठीक है। तो rays passing from focus, focus से पास होने वाली, पासिंग फ्रॉम फोकस, फिर से वही चीज फॉर कॉन्केव मिरर। अरे कॉन्केव मिरर के लिए तो पास हो सकती है, कॉन्वेक्स मिरर के लिए फोकस ही पीछे है मिरर के, तो उससे तो पास नहीं हो सकती। और appearing to pass through focus for convex mirror becomes parallel to principal axis after reflection. ठीक है, जो रे फोकस से पास हो रही है, this is your focus, जो रे फोकस से पास हो रही है वो टकराने के बाद क्या हो जाएगी? पैरेलल। अरे पैरेलल थी तो फोकस से पास हुई, फोकस से पास हुई तो पैरेलल हो गई, ठीक है। This is also known as principle of reversibility. चलो भाई, इतनी कहानी तुम लोगों को समझ में आ गई या नहीं आ गई? आ गई। कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी देख लेना यार, नहीं तो कई बच्चे बोलेंगे सर आपने कॉन्वेक्स मिरर नहीं बताया। लो भाई कॉन्वेक्स मिरर भी बता दिया मैंने, ठीक है। बताना कुछ नहीं था, बस तुम लोगों को अब समझ में आ चुका है। एक बार अगर तुम लोगों को चीजें फील हो गई हैं तो तुम लोग सब चीजें खुद से कर लोगे यार, ठीक है। फोकस से पास हो रहा था, ये कैसा हो गया है? पैरेलल हो गया है। तीसरा रूल देखते हैं भाई, तीसरा रूल कौन सा है? तीसरा रूल कौन से कलर में बनाऊं? ग्रीन कलर में बनाता हूं, ठीक है। रेज पासिंग फ्रॉम और appearing to pass from center of curvature will retrace their path after reflection. जो रेज फोकस से सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही हैं या अपीयर हो रही हैं, वो कैसी हो जाएंगी? They will become parallel to principal, they will retrace their path, मतलब रिवर्ट कर जाएंगी, 180 डिग्री का टर्न अराउंड हो जाएगा। कैसे? टकराने के बाद। तो भाई अगर एक रे फोकस या सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है, इसका कलर ग्रीन था, ठीक है, तो टकराने के बाद क्या हो जाएगी? टकराने के बाद ये वापस रिवर्ट कर जाएगी। यहां पर भी अगर एक रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है ये वाली रे, ठीक है, तो टकराने के बाद क्या हो जाएगी, ये भी रिवर्ट कर जाएगी, इधर से टकराई और वापस इधर, ठीक है, क्योंकि यहां पे कैसा इंसिडेंस होगा, नॉर्मल होगा यार, ठीक है। चलो भाई इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? गुड गुड गुड, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छे, मतलब सब लोगों को सब कुछ समझ में आ रहा है, ठीक है। अगला रूल, अगला रूल कौन सा है भाई? चौथा rule, rays incident at pole makes equal angle with principal axis. Principal axis को मैं पीए लिख रहा हूं, ठीक है, आफ्टर reflection. अच्छा यार एक चीज, मैं यहां एट द रेट लिख रहा हूं, ठीक है, तो तुम मत एट द रेट लिख देना एग्जाम में, काट देगा, मैं लिख सकता हूं तुम नहीं लिख सकते, ठीक है, कुछ तो मेरे बेनिफिट होने दो यार, ठीक है। यहां पे एट द रेट लिखा है पीए, वहां पर एग्जाम में प्रिंसिपल एक्सिस ही लिखना। मैं पैरेलल को कभी कभी ऐसे लिख देता हूं पैरेलल, तुम मत लिख देना एग्जाम में आकर के, ठीक है। और खास तौर से व्हाट्सएप लैंग्वेज मत लिख के आ जाना, नहीं तो पता चला एफ ओ आर को एफ आर लिख रहे हो, ठीक है, वो चीज मत करना यार। तो अब भाई कहां गया पोल, ये रहा। पोल से कैसा बनाता है, बराबर बराबर इक्वल एंगल बनाता है, तो बना दिया इक्वल एंगल, मतलब angle I is equal to angle R. Pole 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 pole, ये रहा पोल, ये रहा पोल, मिल गया पोल, इसकी भी पोल मिल गई। और ये कहाँ है, ये भी बराबर एंगल बना रहा है, angle I, angle I equal to angle R, ठीक है। इतनी कहानी मुझे लगता है सब कुछ समझ में आ रही है। अब बात आती है सर ये कहानी हमने टेंथ में पढ़ी हुई है, आप ये कहानी दोबारा क्यों बता रहे हो? इसीलिए बता रहा हूं कि रे डायग्राम बनाने में तुमको इसकी जरूरत पड़ेगी। एग्जाम में जब पांच नंबर का क्वेश्चन आएगा तो तुमसे रे डायग्राम भी पूछेगा। और क्या ये सर हमें चारों बनानी होती हैं? नहीं, मैंने बताया सिर्फ चार। अच्छा इसका मतलब ये नहीं, इसका मतलब ये भी है कि इसके अलावा कोई भी आप अपने मन से रे बना देते, ठीक है। इसके अलावा मतलब आपने क्या किया, आपने कोई आर्बिटरी रे बना दी, तो ये रे भी यहीं से पास होगी, मतलब ये रे भी यहीं से पास होगी, ठीक है। रेस तो सारी यहीं से पास होती हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हम इसको प्रिडिक्ट नहीं कर पाते। तो हमने कुछ रूल्स बना रखे हैं और इनमें से, इन चारों में से सिर्फ कोई दो रे ले लोगे तो दो रेज भी वहां पे मिलेंगी, ठीक है। जरा देखना कितना रे डायग्राम क्लटर्ड लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा, ठीक है।
लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको ये सारी रेज बनानी है। रे डायग्राम के लिए केवल और केवल कोई दो रे चुन लेना, वो बना देना और तुम्हारा काम हो जाएगा, तुम्हें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, ठीक है। तो ये तो मैंने चारों बता दिए हैं। जनरली कौन सी लोगे? जनरली तुम या तो ये पैरेलल वाली ले लेना, पैरेलल वाली सबसे आसान होती है, और एक फोकस से पास करा देना, वो सबसे आसान होती है, ठीक है। बनाना मतलब जब एग्जाम में बनाओगे ना तो वहां पे बता रहा हूं। तो कुछ ये तरीके हैं जो कि आपको याद रखने हैं। अब अगर तुम लोगों को ये बात समझ में आ गई तो थोड़ा सा अब इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं भाई, कुछ जरूरी डिस्कशन जो करने हैं वो हम पहले कर लेते हैं, that is mirror formula, ठीक है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट मिरर फॉर्मूले के बारे में बात करते हैं। बहुत अच्छी चीज है, तुम लोगों को सब समझ में आ रहा है, ठीक है, गुड, वेरी गुड। चलो मिरर फॉर्मूले बेसिकली क्या है, किसी भी ऑब्जेक्ट के लिए कब रिफ्लेक्शन होगा, कहां इमेज बनेगी, उसके बारे में अब हम प्रेडिक्शन करना चाह रहे हैं। तो मेरे पास एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है यहां पर ए और बी, ये मेरा ऑब्जेक्ट मैंने बना रखा है। इस ऑब्जेक्ट की लोकेशन क्या बोल रखी है, ए बी, ठीक है। लो भाई चलो, तो ये ऑब्जेक्ट क्या रखा है, ए बी करके ऑब्जेक्ट रखा है मैंने यहां पर, ठीक है। अब मुझे क्या बनाना है, इस ए बी ऑब्जेक्ट की इमेज बतानी है कि इमेज कहां पर बनेगी। ऑब्जेक्ट की अगर इस मिरर से, यहां पे मैं कॉन्वेक्स कॉन्केव मिरर एग्जांपल लिया है, कॉन्वेक्स मिरर भी होगा तो भी आप सेम तरीके से सॉल्व करेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। क्या होगा यहां से जो रे आई है, ये रे लेटर से मैंने सबसे पहले कौन सी रे ड्रॉ करी, मैंने पैरेलल रे ड्रॉ कर ली। ये पैरेलल रे टकराने के बाद कहां जाएगी, ये पैरेलल रे टकराने के बाद फोकस से पास होती हुई दिखाई देगी। मुझे उम्मीद है कि तुमको ये दिखाई दे रहा है, कोई एक रे। अब दूसरी रे कौन सी लूंगा मैं, तो भाई कोई दूसरी रे ले लो। चलो ये वाली रे ले लेता हूं, पोल से पास होने वाली, सो that मेरा ट्रायंगल बन जाए। तो मैं ट्रायंगल भी दिखाना है ना मुझे, तो ये मैंने दूसरी रे ले ली। ये भी रे टकरा करके कहां जाएगी, इक्वल एंगल बनाएगी, तो ये भी बना दिया। अब जरा देखिएगा, मुझे ये प्रूव करना है, मुझे बेसिकली प्रूव क्या करना है, you object का डिस्टेंस मिरर से, we image का डिस्टेंस मिरर से, और फोकल लेंथ, इसके मिरर का फोकल लेंथ, इन तीनों के बीच में रिलेशन निकालना है, ठीक है। अब जरा देखिएगा डेरिवेशन सबसे पहले देख लें कि डेरिवेशन करना क्या है और इसका लॉजिक क्या है, ठीक है। तो यहां पर अगर ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट की मैंने यहां कहीं इमेज बनाई है, ये वाली मेरी इमेज है, ये रही, ठीक है, बड़ी खतरनाक सी इमेज बनाई है मैंने, जहां पर रेज मीट कर रही होती है उसी को हम इमेज बोलते हैं। चलो भाई, तो अब जरा देखिएगा, सबसे पहले आपको ये तो पता होगा यार, angle of incidence is always equal to angle of reflection. तो अगर तुमको ये बात याद है तो मैं ये कह रहा हूं, क्या ये बोल सकता हूं ये वाला एंगल आई है तो ये वाला एंगल are जो होगा ये बराबर होंगे, ठीक है। अब जरा फोकस करना सबसे पहले, क्या तुमको ये दोनों तो राइट एंगल है, ये भी राइट एंगल है और ये भी राइट एंगल है, क्या तुमको ये वाला ट्रायंगल क्या तुमको ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल आपस में सिमिलर दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे? बिल्कुल एक जैसे लगते हुए दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं? ठीक है, दिख रहे हैं। चलो भाई, अच्छा, और तुम लोग यार मुझे लगता है बहुत स्मार्ट हो, तुम लोगों को ट्रिग्नोमेट्री तो बहुत अच्छे से आती है। क्या मैं यहां पर अगर तुम्हें टेन थीटा या टेन आई पूछ लूं कि ये टेन आई बता देना बेटा कितना होगा, तो तुम टेन आई क्या बोलोगे? तो tan I will be equal to किसके बराबर? परपेंडिकुलर, यानी कि A B divided by base, यानी कि बी पी। बोलोगे कि नहीं बोलोगे? बोलोगे। Tan I will be equal to A B upon B P, ठीक है। और ऐसे ही टेन आर को क्या बोलोगे? A dash B dash upon, क्या बोलोगे यार? A dash B dash upon ये बी डैश पी, ठीक है। तो tan R will be equal to A dash B dash divided by B dash P. I और आर अगर बराबर बराबर हैं तो टेन आई और टेन आर भी क्या हो जाएंगे? बराबर होंगे कि नहीं होंगे? बोलो। तो ये भी बराबर होंगे। तो फ्रॉम वन एंड टू, ठीक है, since I is equals to R, तो therefore A B divided by B P will be equals to A dash B dash divided by B dash P. मैं इसी को ऐसा लिख रहा हूं, ए बी, इसको इधर भेज देता हूं यार, A dash B dash, this will be equal to BP, यार बी से पी यानी कि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस किससे? मिरर से। इसको क्या लिखूंगा? यू लिखूंगा, और इसको क्या लिखूंगा? वी लिखूंगा। तो बेसिकली मैं क्या चाह रहा हूं, मैं यू और वी के बीच में एक रिलेशन, बड़ा वाला ट्रायंगल, कौन से दोनों ट्रायंगल चूज किए थे? ये बड़ा वाला और ये बड़ा वाला, ठीक है। पहला हमारा काम ये हो गया, इसको इक्वेशन नंबर थ्री नाम दे देता हूं, ठीक है। अब जरा देखना मेरी बात, तुम लोगों को इतनी बात तो समझ में आ गई, ठीक है। अब तुम्हें क्या निकालना है? Mirror formula तुमको ये तो याद है, यू, वी और एफ के बीच में रिलेशन होता है यार, होता है कि नहीं होता? तो बेसिकली पहली इक्वेशन जो हमारी पहली काम की इक्वेशन है, क्या इस वाली इक्वेशन में तुम्हें कहीं एफ दिख रहा है? मैंने कहा नहीं दिख रहा, ठीक है, क्योंकि मैंने बड़ा ट्रायंगल चूज किया, ये वाला ट्रायंगल चूज किया, ना इसमें एफ था ना इसमें एफ था। तो अब दूसरा ट्रायंगल कैसा चूज करोगे? एक ऐसी ट्रायंगल चूज करने चाहिए जिसमें एफ हो, फोकस हो, ठीक है। तो अच्छा बताना फोकस तुम्हें कहां दिखाई दे रहा है? ये फोकस है, ये वाला तुमको फोकस दिखाई दे रहा है, ये वाला। अगर नजरें थोड़ी सी भी ठीक होंगी तो ये फोकस दिख जाएगा, दिख गया। और अगर तुमको ये फोकस दिख गया, ठीक है, तो जरा बताना इसका जो ट्रायंगल बनेगा वो कौन सा वाला ट्रायंगल बनेगा? क्या तुमको एक ट्रायंगल ये दिख रहा है और तुमको दूसरा ट्रायंगल ये वाला दिख रहा है? तुमको समझ में आ जाना चाहिए कि सर मैं ये वाला ट्रायंगल लिख दूं या ये वाला लिख दूं, एक ही बात है। क्यों? I am talking about, फिर से मैंने बताया था it is valid only for paraxial rays.
ठीक है, तो रेज पैरेक्सियल है, ये अजम्पशन अभी भी चला आ रहा है, सदियों से चला आ रहा है। मतलब क्या, ये वाला जो ट्रायंगल है, मगर यहां से मैं अगर नॉर्मल ड्रॉ कर दूं, अगर मैं यहां से तुम्हारे लिए सिर्फ और सिर्फ खास तुम्हारे लिए मैं अगर यहां से एक नॉर्मल ड्रॉ कर दूं, तो यहां पर अगर मैं जो भी पॉइंट बोलूंगा, इसको एम बोला है, इसको एन बोल दूं, तो एम और एन या एम और पी बराबर बराबर मान लेना, ठीक है। M N is almost equal to M P, ठीक है। और बी एफ ले लूं, ठीक है। आप जरा देखना एक चीज, कौन कौन से ट्रायंगल चूज किए थे मैंने, बताओ भाई कौन से ट्रायंगल चूज किए थे? ट्रायंगल पहचान, अगर तुम ट्रायंगल पहचानना सीख गए तो तुम्हें डेरिवेशन याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एग्जाम में तुम बस ट्रायंगल ट्रायंगल से similar triangle, tan theta tan theta खेलाना और काम हो जाएगा। ये वाला ट्रायंगल, ये वाला ट्रायंगल, ठीक है, टेन थीटा, अब थीटा तो तुमको इसमें एक ही दिख रहा होगा यार, ठीक है, चार थीटा तो तुमको वैसे भी नहीं दिखेंगे। ये वाला थीटा दिख रहा है और दूसरा थीटा क्या दिख रहा है, ये वाला थीटा दिख रहा है। ये दोनों एंगल कैसे होंगे, ये दोनों एंगल बराबर बराबर होंगे, ठीक है। और अगर ये दोनों एंगल बराबर बराबर हैं तो अगर मैं इसको थीटा बोल दूं तो इसको भी थीटा बोल दूंगा, तो टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। तो लिख दो इन ट्राइंगल, कौन सा वाला triangle, A dash B dash F, triangle जरूर मेंशन कर देना, A dash B dash F, tan theta is equals to A dash B dash divided by B dash F, ठीक है। और बड़े वाले ट्रायंगल में बताओ क्या होगा, एम, एम एन बोल दो, एम पी बोल दो, या इसको A dash B dash A B बोल दो, बात वही है, ठीक है। तो in triangle, in triangle M N F, M N F, ठीक है, एम एन एफ में क्या होगा, tan theta will be equals to, tan theta will be equals to M N, M N divided by F N, F N, ठीक है। कहानी बहुत चली गई, इसको मैं ऑलमोस्ट ये भी लिख सकता हूं A B divided by F P. M N को मैंने ए बी से रिप्लेस कर दिया, बराबर बराबर है, और इसको मैंने किससे रख दिया, एफ एन को मैंने एफ पी से रिप्लेस कर दिया, ठीक है, दोनों बराबर हैं। इक्वेशन नंबर चार, इक्वेशन नंबर पांच, तो from equation four and five मैं क्या लिख सकता हूं, A dash B dash upon B dash F, A dash B dash upon B dash F is equal to किसके बराबर होगा भाई, ये वाला बताओ, A B upon F P, A B upon F P, ये दोनों आपस में बराबर हैं। अच्छा एक चीज देखना, पहली जो इक्वेशन मैंने निकाली थी इसमें A B upon A dash B dash था, A B upon A dash. अच्छा एक चीज, अब मैंने जब लिख दिया है बी डैश एफ को क्या लिखोगे तुम, बी डैश एफ ये वाली डिस्टेंस, इसको क्या लिखोगे तुम, क्या तुम ऐसा लिख सकते हो वी माइनस एफ, तो this can be written as V minus F. और एफ पी को क्या लिख सकते हो, एफ ही लिख सकते हो। चलो तो V minus F upon F P, तो V minus F upon F P, A dash B dash, मैंने यहां पर अच्छा इक्वेशन में क्या लिखा था, यहां पर A B upon A dash B dash लिखा था ना, तो वहां पर भी वही लिखता हूं। तो यहां लिखता हूं मैं A B, A B upon A dash B dash, this will be equal to F P upon B dash F. F P क्या है, फोकस से pole, this is F divided by V minus F, ठीक है, ये इक्वेशन हो गई, इसको छह नंबर दे देता हूं। और अगर तुमको ये समझ में आ गया, तुमने ये सारी रिलेशन लिख दी, तो बस अब तो तुमको बस खाली लैंग्वेज लिखनी है। फ्रॉम इक्वेशन फाइव एंड सिक्स, पांच वाली इक्वेशन, पांच वाली कौन सी है ये, A B upon A dash B dash, U upon V, U upon V is equal to F upon V minus F, F upon V minus F, ठीक है, ये लिख दिया। अब क्या करोगे भाई, चलो अब सब सारे टर्म्स अलग अलग करने हैं, ठीक है भाई, अब सारे टर्म क्या करने हैं तुमको, अलग अलग करने हैं, कर दो अलग। तो क्या करोगे, इसको इधर ले जाता हूं, v minus F upon V is equals to F upon U, one minus F upon V is equals to F upon U, इसको उधर भेज देता हूं, तो F upon U plus F upon V is equals to one upon, इसको वन लिख दूं, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा, one upon U plus one upon V is equals to one upon F, ये तुम्हारा रिलेशन आ गया, ठीक है। अब एक मिनट, ये फाइनल आंसर नहीं होगा, ठीक है। सबसे पहली बात, ये मिरर के लिए अच्छा आया, कॉन्केव मिरर के लिए बस सुंदर सा आंसर आया, लेकिन जरूरी चीज ये है कि अब इसमें यहां पर क्या करोगे, साइन कन्वेंशन रखना, ठीक है। सबसे पहले अब इसमें साइन कन्वेंशन, जरा बताना इस वाले केस में, इस केस के लिए, इस पर्टिकुलर केस के लिए यू कैसा है, इस पर्टिकुलर केस के लिए u is negative, v is negative and f is also negative, ठीक है। तो जब आप साइन कन्वेंशन रखोगे, सर साइन कन्वेंशन क्यों रख रहे हो आप, मैं इसीलिए रख रहा हूं क्योंकि अगर आप किसी और मिरर के लिए सॉल्व करते तो ये एक्सप्रेशन नहीं बनेगा आपका, आपका एक्सप्रेशन कुछ और बनेगा, कॉन्वेक्स मिरर के लिए कुछ और बनेगा, ठीक है, या ऑब्जेक्ट की लोकेशन अगर आपने फोकस से पास में रख दी तो भी कुछ और बनेगा। तो सबसे पहले साइन कन्वेंशन रखो इसी इक्वेशन में, putting sign convention इन जो भी इक्वेशन है, कौन सी लिख दो, सात लिख दो, लो, ठीक है। तो साथ में क्या लिखोगे, one upon minus U plus one upon minus V is equals to one upon minus F. ये वापस से वही मिलेगा, one upon U plus one upon V is equals to one upon F, ठीक है। अब तुम्हारे दिमाग में ये आ रहा होगा सर आपने साइन कन्वेंशन रखा क्यों? वो इसीलिए रखा क्योंकि अगर तुमने अगर एग्जाम में बोला कि सर ये कॉन्वेक्स मिरर के लिए डिराइव कर दो तो आपका एक्सप्रेशन ये नहीं आएगा, लेकिन जब आप साइन कन्वेंशन रखोगे तब आपका एक्सप्रेशन वापस से आ जाएगा। साइन कन्वेंशन रखते हैं। और ज्यादा सुनना, ये जो Mirror formula है, हमारा Mirror formula क्या आया, one upon U plus one upon V is equals to one upon F. इसमें हम एक बार साइन कन्वेंशन, अच्छा मेरे एक बात बताना, बहुत सिंपल सी चीज है, ठीक है। मैंने कहा किसी चीज की वैल्यू माइनस फोर है और उसको मैंने एक्स नाम दे दिया, ठीक है, और किसी चीज की वैल्यू फाइव है, उसको मैंने भी, उसको मैंने कहा ये भी एक्स के अंदर आ रहा है। अब मैं ये चाह रहा हूं कि आपको कुछ एक साइन कन्वेंशन ऐसा हो कि सो that आप बस उसमें वैल्यू रखो प्लस और माइनस और आपको पता चल जाए वो माइनस है या प्लस है। तो क्या करोगे, आपने अगर एक बार पहले माइनस रख दिया, मैंने कहा एक काम करते हैं माइनस फोर में मैं एक माइनस लगा देता हूं पहले, ठीक है, तो तुमने कहा ठीक है सर एक बार लगा दिया। अब मैंने कहा जब तुम्हें उसकी वैल्यू रखनी है, तुम्हें माइनस चाहिए, तो तुम दूसरी बार जब माइनस लगाओगे तो वापस उसी ज्योमेट्री पे आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा जहां पहले था, ठीक है। दो बार माइनस लगाने से माइनस का असर क्या होता है, खत्म हो जाता है। तो इसीलिए एक बार साइन कन्वेंशन में माइनस पुट कर दिया और दूसरी बार इसमें पुट कर दूंगा, ठीक है। तो put u, put values of u, v and f with sign convention. इसमें क्या करोगे, साइन कन्वेंशन के साथ हम वैल्यूज पुट करते हैं। मतलब क्या, आप तुमको ये बात समझ में आ रही है, साइन कन्वेंशन हम कितनी बार रख रहे हैं, टोटल टोटल दो बार रख रहे हैं। एक बार तो जब मैंने डिराइव किया तब मैं पहले ही रख दिया और दूसरी बार मैं यहां रखूंगा, सो that क्या होगा, वो sign convention minus minus cancel out हो जाएंगे, ठीक है। इसीलिए हम साइन कन्वेंशन पुट करते हैं। इसका लॉजिक ये है कि साइन कन्वेंशन दो बार रखने का, कई बच्चों को ये कंफ्यूजन होता है सर दो बार क्यों रख रहे हैं, आपने यहां साइन कन्वेंशन लगा तो दिया, दो बार रखने का लॉजिक ये है, एक बार यहां लगा दिया, दूसरी बार आप तुम लगाओगे तो वापस जो ओरिजिनल ज्योमेट्री थी उस पर पहुंच जाओगे, ठीक है भाई। तो ये ओरिजिनल ज्योमेट्री पर हम आ जाएंगे। पहले ज्योमेट्री कुछ और, इसका कॉन्वेक्स मिरर के लिए मैं डिराइव करवाऊंगा, उसके लिए भी अलग आता है, ठीक है भाई। तो ये समझ जाना कि अलग-अलग ज्योमेट्री के लिए आंसर अलग-अलग आता है। अब बात करते हैं मैग्निफिकेशन की। चलो भाई ये तो समझ में आ गया Mirror formula, ठीक है। मैग्निफिकेशन, मैग्निफिकेशन क्या होता है भाई, तो दो टाइप के मैग्निफिकेशन हम लोग पढ़ रहे हैं। पहला है लेटरल मैग्निफिकेशन या ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन। ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन जो कौन सा वाला है, जो कि आप ये पढ़ रहे हो, A B upon height of image divided by height of object. तो magnification is defined as height of image, यानी कि एच डैश या height of image Height of image divided by height of object, ठीक है, height of image divided by height of object. और दूसरा होता है longitudinal magnification, this is length of image, length of image divided by length of object, ठीक है। ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन बेसिकली ये वाला मैग्निफिकेशन है और लॉन्गिट्यूडनल बेस मैग्निफिकेशन बेसिकली ये वाला मैग्निफिकेशन है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया। अब हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जरा समझिएगा, ये A B upon A dash B dash क्या होगा, ट्राइंगल निकाल दो, तो A dash B dash divided by A B, this is magnification and this will be equal to क्या होगा भाई, perpendicular perpendicular, this will be equal to P F, uh, P B upon या sorry P B dash upon P B, ये होगा या नहीं होगा? अरे ट्राइंगल यार, सिमिलर ट्राइंगल है, ठीक है, तो लिख देना यहां पर, कहां गया, ये रहा, since triangle A B P and triangle A dash B dash P are similar, ये दोनों सिमिलर हैं, तो A A B upon A dash B dash या A dash B dash upon A B is equals to B dash F P divided by B P, ठीक है। लॉजिक अभी मैं बताता हूं क्या होगा इसका लॉजिक। तो बी डैश पी क्या है, बी डैश पी बेसिकली ये है, ये वाला डिस्टेंस, अरे this distance divided by this distance, tan theta भी बराबर कर लोगे तो भी तुम्हारा काम चल जाएगा, एक ही बात है, ठीक है। इसको बराबर कर देना, चाहो तो टेन थीटा से लिख लो, this upon this is equals to tan theta और दिस और this is equals to tan theta, बराबर आ जाएगा, ठीक है। अब इसको लिखोगे क्या, H height of image divided by height of object, this will be equals to B dash P क्या था, V upon U, और ये तो क्या आ गया, ये आ गया मैग्निफिकेशन का मैग्नीट्यूड, ठीक है। साइन कन्वेंशन के साथ उल्टा आ रहा है तो magnification is equals to minus V upon U, ठीक है, this is along with sign convention, ठीक है। यहां पे इसमें साइन कन्वेंशन रखोगे फिर से वही दो साइन कन्वेंशन रखते, ठीक है। तो this is, uh, with sign convention, क्योंकि इमेज कैसी बन रही है, उल्टी बन रही है, तो सेम साइड पर उल्टी बन रही है, इसीलिए क्या करेंगे हम, करेंगे हम एक माइनस लगा देंगे, ठीक है। चलो, तो अब मुझे ये समझ में आ गया, माइनस वी अपॉन यू आ गया, आ गया या नहीं आ गया भाई, समझ में आया, ठीक है। ये तो हमने क्या निकाल लिया, दोनों के डेरिवेशन कर लिए। लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन कैसे निकालोगे, अच्छा सर ये याद कैसे रखेंगे, तो अब यार ध्यान से सुनना, इसके लिए याद करने का तरीका मैं क्या बोल रहा हूं, जो जितना दूर वो उतना ही बड़ा, जो जितना दूर वो उतना बड़ा। अगर ऑब्जेक्ट और इमेज में ऑब्जेक्ट दूर है तो ऑब्जेक्ट बड़ा, अगर ऑब्जेक्ट और इमेज में इमेज दूर है तो इमेज बड़ी। जो जितना दूर वो उतना बड़ा। अगर ऑब्जेक्ट डबल डिस्टेंस दूर पर है और इमेज आधी डिस्टेंस पर है तो ऑब्जेक्ट का साइज डबल, इमेज का साइज आधा। अगर इमेज डबल डिस्टेंस पर है, ऑब्जेक्ट आधी पर है, ठीक है, तो इमेज का साइज डबल। समझ में आ रही है? जो जितना दूर वो उतना बड़ा, बस ये याद रख लेना। और तुम मैग्निफिकेशन सीधा सीधा निकाला ना, और प्लस और माइनस तो तुम कर ही लोगे यार, उल्टा प्लस लगाना है माइनस लगाना है, ठीक है भाई। चलो तो क्वेश्चन इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन में बस फॉर्मूला बता रहा हूं। लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन होता है minus of V upon U का होल स्क्वायर, यानी कि ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन का स्क्वायर, ठीक है, minus of V upon U का whole square. This is the longitudinal magnification, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन क्या है? माइनस वी अपॉन यू का होल स्क्वायर। इसका डेरिवेशन कैसे करते हैं? One upon U, one upon V, one upon F वाला Mirror formula था, उसको डिफरेंशिएट करो और वहां से इसका डेरिवेशन आता है। मैं अभी डेरिवेशन नहीं कराऊंगा, इसका आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। चलो भाई, image formation by different positions. तो अब जरा इसको थोड़ा सा गौर करिएगा इस पर, ठीक है। मेरे पास यहां पर क्या है, ऑब्जेक्ट है अलग अलग लोकेशन के लिए। मैंने फोकल लेंथ कुछ इस तरीके से रखी हुई है, फोकल लेंथ और थोड़ा नेगेटिव, ठीक है, यहां कर देता हूं। चलो भाई, अलग अलग लोकेशन के लिए जरा देखना, ये क्या है, इसका फोकस है और ये क्या है, सेंटर, ठीक है, दिस इज फोकस. ऑब्जेक्ट को मैं चेंज कर रहा हूं, फोकल लेंथ 75 रखी हुई है, ठीक है। ऑब्जेक्ट जब बहुत दूर था, जरा देखना, जो जितना दूर वो उतना बड़ा। ऑब्जेक्ट बहुत दूर, इमेज बहुत पास में, इमेज बहुत छोटी हो गई, ठीक है। ऑब्जेक्ट अगर करते करते इंफिनिटी पर होता तो इमेज कैसी बनती, फोकस पर बनती, ठीक है। चलो भाई, ऑब्जेक्ट को मैं पास में लाता जा रहा हूं, जरा देखो, ऑब्जेक्ट पास में आता जा रहा है तो क्या हो रहा है, इमेज भी दूर जाती जा रही है। एक कंडीशन ऐसी आएगी जहां पर ये क्या होंगे, दोनों बराबर बराबर। कहां होंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर। तो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, this position will be centre of curvature. Centre of curvature पर क्या होगा, ऑब्जेक्ट और इमेज एक दूसरे के उल्टे होंगे। जरा देखो बराबर हैं, ठीक है, जो जितना दूर वो उतना बड़ा, बराबर बराबर डिस्टेंस पर हैं तो बराबर बराबर साइज हो जाएगा। यहां पर देखो इसका साइज भी एच तो इसका साइज भी एच, इस केस में मैग्निफिकेशन माइनस वन होगा, ठीक है। इससे पहले मैग्निफिकेशन एक से छोटा था, इसके बाद अब बताओ, अब मैं और पास में ला रहा हूं, तो क्या हो रहा है जरा देखो, दूर जाता जा रहा है, फोकस पर कहां जा रहा है? फोकस पर इंफिनिटी पर जा रहा है। इंफिनिटी पर दिख रहा है तुमको? कितना साइज हो गया? इनफाइनाइट साइज हो गया, ठीक है। ये तो तुमने पढ़ा हुआ है यार। और पास में लाता हूं देखो, और पास में ला रहा हूं तो देखो कहां गया, पीछे पहुंच गया। मतलब फोकस के अंदर आते ही मिरर का ये इमेज कहां चली गई? पीछे चली गई, ठीक है। और अब मैं जैसे जैसे पोल पर लाता जाऊंगा तो जब ये पोल पर पहुंच जाएगा तो बताना क्या हो जाएगा, पोल पर इमेज पास में आती जा रही है। अगर यहां पर u की वैल्यू जीरो हो जाती, ये जीरो हो जाता तो इसकी इमेज भी यहीं आ जाती। सोचो आप अगर एक मिरर के ऐसे पास में जाते जा रहे हो, जाते जा रहे हो, जाते जा रहे हो, चिपक गए मिरर से, तो बताओ क्या जब आप इससे चिपक जाओगे तो एक कर्व्ड मिरर दिखेगा या स्ट्रेट मिरर, प्लेन मिरर जैसा लगेगा? प्लेन मिरर जैसा लगेगा कि नहीं लगेगा? तो इस केस में, इस केस में मैग्निफिकेशन क्या होगा? इस केस में मैग्निफिकेशन प्लस वन होगा। ये कब हो रहा है? When u is equals to zero, ठीक है। U zero तो v भी जीरो, u zero v भी जीरो, और आपका आंसर आ गया, ठीक है भाई। चलो इतनी कहानी समझ में आ गई। कॉन्केव मिरर, मुझे लगता है बात समझ में आ गई तुम लोगों के, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कॉन्वेक्स मिरर की। अगर मैंने फोकल लेंथ पॉजिटिव कर दी, अब जरा देखना कहानी बदल गई। पॉजिटिव फोकल लेंथ करने से क्या हुआ? ऑब्जेक्ट जरा देखना, अब ऑब्जेक्ट मैं इधर ला रहा हूं, दूर कर दिया फिर से। इस बार इमेज कैसी बन रही है जरा देखना, इस बार इमेज पीछे बन रही है, ठीक है। और ऑब्जेक्ट को बिल्कुल दूर कर दिया, ऑब्जेक्ट बहुत दूर, तो इमेज भी यहां पे पहुंच रही है, ठीक है। और इमेज कहां बन रही है? ऑब्जेक्ट मिरर और फोकस के बीच में बन रही है। बन रही है कि नहीं बन रही है? ठीक है सर, आखिर ऐसा क्यों होता है? इसका लॉजिक है, ठीक है। मैं अभी आपको लॉजिक पढ़ाऊंगा, लेकिन बस अभी फिलहाल मिरर वो देखिएगा कहां बन रही है। देखो यहां से जो रेज आ रही हैं, अगर नोटिस करना, ये रेज कैसी आ रही हैं? ये रेज ऐसी आ रही हैं। तुमको याद है इस वाले मिरर को मैंने क्या नाम दिया था? इस वाले मिरर को मैंने डाइवर्जिंग मिरर नाम दिया था। जब दो रेज पैरेलल आ रही थी तो ये इन दोनों को क्या कर रहा था? डाइवर्ज कर रहा था। तो इमेज कैसी बन रही है? वर्चुअल बन रही है। तो जो दो रेज ऑलरेडी डाइवर्ज कर रही हैं उनको क्या करेगा? उनको तो और ज्यादा डाइवर्ज कर देगा ना। तो पता है फोकस के कहां बनी? फोकस के पास में बनी कि नहीं बनी? क्या तुमको ये समझ में आ रहा है फोकस के पास में क्यों बन रही है? लॉजिक्स दिखाई दिया? लॉजिक ये था, जरा देखिएगा इसका लॉजिक क्या था। इसका लॉजिक मैं पहले दिखा देता हूं, जरा ध्यान से सुनना। मैंने ये बोल, मैंने ये बोला कि अगर parallel rays, convex mirror, convex mirror always forms virtual image. Convex mirror हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है। क्यों बनाता है कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल इमेज? कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल इमेज इसीलिए बनाता है क्योंकि भाई पैरेलल रेज को इसने दूर भेज दिया, ठीक है।
पैरेलल रेज को क्या कर दिया, दूर भेज दिया। तो अगर रेज ऑलरेडी, भाई यहां पे कोई ऑब्जेक्ट रखा है, अगर यहां पर आपने कोई ऑब्जेक्ट रखा तो ऑब्जेक्ट से तो रेज जो आ रही है वो क्या आ रही है, और डाइवर्ज कर रही हैं। कॉन्वेक्स मिरर कैसा है, डाइवर्जिंग मिरर है, तो ये क्या करेगा, ये और डाइवर्ज कर देगा। तो कॉन्वेक्स मिरर कैसी इमेज बनाएगा, हमेशा वर्चुअल इमेज बनाएगा। और कहां बनाएगा, जब पैरेलल रेज फोकस से पास हो रही थी तो जो असली इमेज होगी वो फोकस से अंदर ही बनेगी कि नहीं बनेगी। जो रेज ऐसी आ रही थी वो ऐसे फैला दी, तो अगर रेज ऑलरेडी दूर आ रही है तो उनको तो और फैला देगा ना, तो जितना फैलाएगा मतलब कहां बनेगी, अंदर बनेगी। तो अब तुमको ये भी लॉजिक समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है भाई। मैं पास में लाता जाऊंगा मिरर को, जरा देखो मैं ऑब्जेक्ट को पास में ला रहा हूं। एक चीज नोटिस करना, ऑब्जेक्ट और इमेज हमेशा एक दूसरे के ऑपोजिट मूव कर रहे हैं, मिरर के सामने करने भी हैं यार, ठीक है। करते जा रहे, पास में लाता जा रहा हूं, पास में लाता जा रहा हूं, कहां बन रही है, इधर आती जा रही है, ठीक है। तो हमेशा कहां बन रही है, इधर बन रही है, वर्चुअल इमेज बन रही है। और इमेज का साइज हमेशा छोटा है, ठीक है, वो भी देखेंगे। चलो भाई, तो अब मैं अगर लोकेशन के बारे में बात करूं तो ऑब्जेक्ट अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर पर है तो इमेज भी कहां बन रही है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर। ऑब्जेक्ट अगर सेंटर और फोकस के बीच में है, मतलब इसके बीच में इंफिनिटी और सेंटर के, तो इसकी इमेज कहां बन रही है, इसकी इमेज यहां बन रही है। और अगर हमारा ऑब्जेक्ट यहां पर है, भाई देखो प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी देखना, ऑब्जेक्ट यहां रखोगे तो इमेज यहां बनेगी, ऑब्जेक्ट यहां रखोगे तो इमेज यहां बनेगी, ठीक है। और ऑब्जेक्ट को फोकस पर रखोगे तो इमेज कहां बनेगी, इंफिनिटी पर। तो फोकस इंफिनिटी पर रखोगे तो फोकस पर, पोल और फोकस के बीच में ऑब्जेक्ट रखोगे तो कहां बनेगी, पीछे बनेगी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से, तो अलग अलग लोकेशन के लिए इमेज कहां, लोकेशन क्या होगी, अलग अलग। कॉम्बिनेशन देखो इसका इसमें, ये दोनों आपस में खेल गए, ठीक है। फोकस इंफिनिटी, इंफिनिटी फोकस, ये वाला ये वाला, ठीक है। और वर्चुअल ऑब्जेक्ट होता तो ये भी बनता, ठीक है। चलो, तो मैंने यहां पर आपको अलग अलग जगह लोकेशन लिख रखी है, ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर, इमेज फोकस पर, ये समझ में आ ही रहा होगा मुझे लगता है, ठीक है। Highly diminished and point size image बन रही है, बन रही है कि नहीं बन रही, बिल्कुल बन रही है, रियल एंड इन्वर्टेड। मैंने सारी चीजें अभी तुमको यहां पर दिखाई है, देखो अब इंफिनिटी पर फोकस पे बनेगी, ठीक है। तो अब तुम सारे पॉइंट्स के जरा, ये सारी चीजें तुमने टेंथ क्लास में पढ़ी हुई हैं, अलग अलग लोकेशन के लिए इमेज कहां कहां बन रही है उसका तुम्हें लोकेशन पता है। ऐसे ही यहां देखिएगा किसके लिए, अच्छा अब मैं एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। This is the concept of convergence and divergence, ठीक है। सर इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि अगर जरा समझिएगा, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है, ये रेज ऐसे भेज रहा है, ठीक है, और दूसरा ऑब्जेक्ट जो है, या मान के चलो एक कोई मिरर है, यहां तक कुछ ऐसी रेज आई, ठीक है, और दूसरा जो ऑब्जेक्ट है वो कुछ यहां पर रखा हुआ है। क्या तुम लोग ये बता पा रहे हो कि इनमें से कौन सी रेज ज्यादा डाइवर्ज कर रही है? बोलो भाई, पहली या दूसरी, कौन सी रेज ज्यादा डाइवर्ज कर रही है? कौन सी रेज ज्यादा डाइवर्ज कर रही है? बोलो बोलो भाई, कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस, कौन सी रेज ज्यादा डाइवर्ज कर रही है? तुमको शायद समझ में आ गया, वन और टू, बोलो बोलो भाई, वन और टू, कौन सी रेज ज्यादा डाइवर्ज कर रही है, कौन सी रेज ज्यादा दूर जा रही है? समझ में आ रहा है? सेकंड रेज ज्यादा डाइवर्ज कर रही है कि नहीं कर रही? यहां से जो ऑब्जेक्ट है भाई, इसका मतलब यह है कि जितना ज्यादा एंगल डाइवर्जेंस उतना ज्यादा है क्या नहीं? अरे ये रेज ज्यादा डाइवर्ज कर रही है ना यार, एंगल देखो भाई, एंगल, एंगल मैटर कर रहा है कि नहीं कर रहा? बिल्कुल सही, बहुत अच्छे, ठीक है। और अगर एंगल मैटर कर रहा है, आप जरा देखिएगा मेरी बात, ठीक है, कॉन्केव मिरर क्या करता है? अगर रेज पैरेलल आ रही है, रेज ऐसी आ रही है, तो बताओ क्या ये रेज कोई डाइवर्जेंस लेकर आ रही है? नहीं लेकर आ रही है। इन रेज को क्या कर रहा है कॉन्केव मिरर? कन्वर्ज कर रहा है, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा था? Converging mirror. कॉन्वेक्स मिरर क्या कर रहा है? रेज पैरेलल आ रही थी, क्या कर रहा था? इसको डाइवर्ज कर रहा था, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा था? Diverging mirror. अब एक बात बताना, ठीक है, मैंने ऑलरेडी कॉन्वेक्स मिरर ले लिया, ठीक है, और कॉन्वेक्स मिरर में किसी के सामने एक ऑब्जेक्ट रखा। पहली बात तो ये कि ये कैसा मिरर है? डाइवर्जिंग, मतलब ये क्या करेगा? चीजों को दूर फैलाएगा। और ये क्या कर रहा है? यहां जो रेज आ रही हैं, ये रेज ऑलरेडी कुछ डाइवर्जेंस दूर ला रही हैं, तो क्या होगा? ये को इनको और फैला देगा कि नहीं फैला देगा? ठीक है, तो ये रेज कहां मिलेंगी? कहीं पीछे मिलेंगी। ये बात समझ में आ रही है? अब जरा देखिएगा, अगर मैंने ऐसे ही बोला, जरा देखना कैसे तुमको लॉजिक समझ में आएगा। अगर मैंने कहा कि मान के चलो एक ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को फोकस पर रखा, जब बताना ऑब्जेक्ट को मैंने फोकस पर रखा है तो ऑब्जेक्ट से जो रेज जा रही होंगी ये कैसी हो जाएंगी? बोलो भाई, टकराने के बाद पैरेलल हो जाएंगी या नहीं हो जाएंगी? ठीक है, मतलब क्या किया? मतलब ये किया कि इस वाली रेज का जो डाइवर्जेंस था, जितना ये रेज दूर जा रही थी, जितना ये रेज दूर जा रही थी, इस वाले मिरर ने जितना ये रेज दूर जा रही थी, मिरर ने क्या किया? उतना ही पास भेज दिया। मतलब आपके पास अगर बीस रुपए थे, माइनस बीस रुपए थे, तो मिरर ने प्लस बीस दे दिया, आपके पास डाइवर्जेंस खत्म हो गया। ठीक है, तो बताना अगर ऑब्जेक्ट को मैं यहां से थोड़ा सा दूर ले जाता हूं, मतलब मिरर से दूर ले जाता हूं, तो यहां पर जो रेज आ रही हैं ये ज्यादा डाइवर्जेंस लेकर आ रही हैं या कम डाइवर्जेंस लेकर आ रही हैं? कम डाइवर्जेंस लेकर आ रही हैं। तो इनको क्या कर देगा ये भाई? जब यहां वाले को खत्म कर दिया तो यहां वाले को तो और ज्यादा कन्वर्ज कर देगा ना। और इसके पास वाली का देखना, अगर इसके पास वाली मतलब फोकस से पास में चला जाऊं तो फोकस से पास में क्या है, ये ज्यादा डाइवर्जेंस लेकर आ रही है, ज्यादा डाइवर्जेंस लेकर आ रही है, मतलब अभी भी कुछ डाइवर्जेंस बचा रह गया। कहने का मतलब यह है कि ये जो मिरर है एक फिक्स अमाउंट में कन्वर्जेंस दे सकता है। जैसे मान के चलो तुम रुपए दे रहे हो, ठीक है, तुम्हारी जेब तुम सिर्फ पांच सौ रुपए दे सकते हो, अगर तुम्हारे ऊपर 500 रुपए से कम की उधारी है, ठीक है, तो तुम मतलब कोई तुमसे मांगने आए 300 रुपए, तो तुमने उसको 500 रुपए दे दिए, तो 500 रुपए दे दिए तो क्या होगा, पीछे की चीज आए उसके पास पॉजिटिव अमाउंट आ जाएगा। अगर उसके पास ज्यादा रुपए तुम्हें उसने मांग लिए तो क्या होगा, कुछ लोन अभी भी बच जाएगा कि नहीं बच जाएगा, ठीक है भाई। तो अब तुमको ये समझ में आने लगा होगा कि कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस क्या होता है, मतलब रेज दूर जा रही हैं या पास में आ रही हैं। पोल इसके लिए क्या होगा भाई, इंफिनिटी पर अगर ऑब्जेक्ट होगा तो कहां इमेज बनेगी, बोलो भाई, फोकस पर बनेगी, ठीक है। और अगर इसी की जगह ऑब्जेक्ट को तुम लोग कहीं यहां रख दोगे, ठीक है, तो बताओ अब कहां बननी चाहिए, फोकस पर बननी चाहिए, फोकस से दूर या फोकस और पोल के बीच में? फोकस और पोल के बीच में बननी चाहिए। मुझे उम्मीद है कि अब तुमको ये लॉजिक समझ में आने लगा होगा, क्योंकि और फैला दिया तो बस अब याद रखना, convex mirror always forms, always and always forms virtual and diminished image of real object. Real object की क्या करता है, वर्चुअल और डिमिनिश्ड इमेज बनाता है। और क्या चीज दूसरी, image is formed between pole and focus. ठीक है भाई, पोल और फोकस के बीच में इमेज बनती है। समझ में आया? चलो ठीक है, सेम वही लॉजिक मैंने अभी यहां पर लिखा हुआ है। यूजेस क्या होते हैं भाई कॉन्वेक्स कॉन्केव मिरर के, ये तो तुमको सबको पता होगा। कॉन्केव मिरर के यूजेस, तो कॉन्केव मिरर बेसिकली आपका हेडलाइट्स वगैरह में यूज किया जाता है, ठीक है, मैग्नीफाइंग मिरर की तरह यूज किया जाता है, सोलर डिवाइसेस में यूज किया जाता है, सोलर कुकर वगैरह में, ठीक है, डेंटिस्ट यूज करते हैं एक्सेट्रा। ठीक है, कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर का यूज किसमें आता है? कॉन्वेक्स मिरर का यूज आता है आपका रियर व्यू कैमरा में, रियर व्यू मिरर्स में आता है। रियर व्यू मिरर्स, कार के जो मिरर्स होते हैं वो रियर व्यू मिरर्स में यूज करता है। इसका रीजन कभी कभी पूछ लेते हैं क्यों करता है, because it provides wide range या wide viewing angle along with, along with erect and diminished image.
ठीक है, तो wide viewing angle, angle along with erect and diminished image provide करता है, इसीलिए इसको हम यूज करते हैं, रियर व्यू कैमरा में, मिरर में यूज करते हैं। ठीक है, चलो क्वेश्चंस अब देख लीजिएगा भाई, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम लोग कर लेते हैं। अब अभी तक आप लोगों ने क्या-क्या समझा? अभी तक हम लोगों ने बात करी थी मिरर फॉर्मूले की बात कर ली, मिरर फॉर्मूले का डेरिवेशन समझ लिया था, हाइट ऑफ इमेज मैग्निफिकेशन समझ लिया था। ठीक है, डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है मिरर फॉर्मूले का, आप अगर NCERT से नहीं है तो ठीक है, मतलब NCERT में अभी रिफ्लेक्शन नहीं है, लेकिन बाकी सभी बोर्ड्स के लिए डेरिवेशन आ सकता है और इसके क्वेश्चंस अब इंपॉर्टेंट बहुत हैं। ठीक है, चलो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? ऑब्जेक्ट की हाइट 6 मिलीमीटर है, 12 सेंटीमीटर का क्या है, it's placed in front of a concave mirror of focal length 8 centimetre. आपका एक कॉन्केव मिरर है जिसकी फोकल लेंथ कितनी दे रखी है, 8 सेंटीमीटर। ठीक है, ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी दे रखी है, बोलो भाई, ऑब्जेक्ट की हाइट दे रखी है 8, 6 मिलीमीटर, 12 सेंटीमीटर आगे रखा है, तो ऑब्जेक्ट की हाइट है 6 मिलीमीटर और इसका डिस्टेंस है 12 सेंटीमीटर। You आपको दिया हुआ है, ठीक है, एग्जाम में कैसे लिखोगे वो देख लेना, ठीक है, कैसे करोगे भाई, सॉल्व कर लिया। चलो, given u is equals to minus twelve centimetre, बारह centimetre, focal length is equals to, since concave बोला है, माइनस एट सेंटीमीटर। ठीक है, और हमें क्या निकालना है, find position, nature and size वगैरह सारी बातें निकालनी है। तो अगर आपने ये देख लिया तो फॉर्मूला क्या था, one upon U plus one upon V is equals to one upon F. भाई सजा के लिख देना कि we know, हमें पता है, हमें सब पता है, ठीक है, भले ही पता कुछ नहीं हो, हमें सब पता है। One upon U is equals plus one upon V is equals to one upon F, ये लिख दिया। चलो हाँ, काफी अच्छा, बहुत अच्छे सही आंसर आ रहे हैं भाई। चलो one upon U plus one upon V is equals to one upon F. तो जैसे ही तुमने लिखा यू कितना है, one upon minus twelve plus one upon V is equal to one upon F. One upon F कितना है, minus eight. One upon V कितना हो जाएगा, तो one upon V will be equals to minus one upon eight plus one upon twelve. LCM कितना आ जाएगा, twenty four minus three plus two, तो this is minus one upon twenty four. तो v कितना आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। इमेज कहां पर आई, माइनस ट्वेंटी फोर। मैंने आपको क्या बोला था, माइनस आया इसका मतलब इमेज कैसी है, इमेज आपकी यहां पर है और इन्वर्टेड होगी, सेम साइड में है तो इन्वर्टेड है। 24 सेंटीमीटर दूर इमेज बनी है। मैंने आपको बोला था जो जितना दूर वो उतना बड़ा। तो बताओ 12 सेंटीमीटर ये है, इमेज 24 पर बन रही है, डबल डिस्टेंस पर बन रही है, तो इमेज का साइज भी कितना होगा, बोलो भाई, पेन यूज मत करो, जल्दी बताओ कितना होगा इमेज का साइज।
12 मिलीमीटर। वेरी गुड भाई, 6 मिलीमीटर ये था, ये क्या हो गया 12 मिलीमीटर। एग्जाम में ऐसे मत करके आ जाना कि मैं दूर है, दूर है तो जो जितना दूर वो उतना बड़ा। एग्जाम में कैसे करके आओगे? Magnification is equal to minus V upon U, minus of V कितना है 24, माइनस 24, यू कितना है माइनस 12, तो मैग्निफिकेशन आ गया माइनस टू, ठीक है। साइज ऑफ इमेज रख देना कि height of image upon height of object is equal to minus two, वो निकाल देना। नेचर क्या होगा बोलो भाई, nature real, inverted and magnified. Nature आया कि नहीं आया समझ में? रियल, इन्वर्टेड एंड मैग्नीफाइड। बहुत अच्छे सभी लोग, बहुत अच्छे, मतलब सबको समझ में आ रहा है कि क्या नेचर होने वाला है, कैसा होने वाला है, हर चीज अब हम लोगों को फील आ रही है, ठीक है भाई। चलो अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या बोला है, where should we place an object in front of a concave mirror of focal length 30 centimetre so that it forms an image twice as large. कोई भी क्वेश्चन आ जाए भाई, और सिर्फ यहीं की बात नहीं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हो, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आपके ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है भाई। चलो अगर आपका इसने बोला है इमेज का साइज डबल है, अब मुझे लॉजिक बता देना, मैंने आपको बोला था जो जितना दूर उतना बड़ा। अगर इमेज का साइज डबल चाहिए तो इमेज की डिस्टेंस भी क्या होनी चाहिए, डबल होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए बोलो? इमेज की डिस्टेंस डबल होनी चाहिए। अगर where should be place an object concave mirror focal length, focal length इसकी दे रखी है 30 सेंटीमीटर, ठीक है, so that it forms an image twice as large as object, ठीक है। इमेज कैसी बना रहा है, डबल साइज की बना रहा है, ठीक है भाई। तो इसका मतलब है कि अगर आपने ऑब्जेक्ट you distance पर रखा है तो इमेज कितने पर बनेगी, टू you पर बनेगी, ऑब्जेक्ट और इमेज, ठीक है। सिंस मैग्निफिकेशन 2 है तो यू और टू you. अब जैसे ही तुमने लिखा, अब Mirror formula लगा दो। अच्छा भाई लिखने का तरीका अब तुमको आ गया है तो मैं बार बार नहीं बताऊंगा। One upon U plus one upon V is equals to one upon F, one upon minus U, U कैसा है, नेगेटिव है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी एक माइनस लगा दिया, अगर मैंने ऑलरेडी एक माइनस लगा दिया इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा, मेरा मैग्नीट्यूड आएगा, ठीक है भाई। प्लस वन अपॉन वी कितना है, one upon V is minus two U is equal to one upon F, focal length one upon minus thirty. अरे यार इतनी मेहनत मत करवाना कि सर वो गिवन विवन लिख के दिखाओ हमको। अब तुमको पता है, पहले गिवन लिख देना कि given U is this, since magnification is equal to minus two, double बोला है तो बस आपको सीधा सीधा सॉल्व कर दोगे, ठीक है। अब क्या हो जाएगा भाई, माइनस से माइनस सब जगह से खत्म हो गया, माइनस से माइनस खत्म हो गया, one upon u plus one upon two u कितना हो जाएगा, this is three upon two u is equals to one upon thirty. तो u is equals to forty five centimetre, ठीक है। और सिंस मैं ऑलरेडी नेगेटिव लिख चुका हूं, ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा, forty five centimetre to the left of a और पोल, ठीक है। तो forty five centimetre in front of mirror, mirror के 45 सेंटीमीटर सामने आएगा। पहली चीज हो गई कि नहीं हो गई? कितने लोगों को समझ में आया? बोलो भाई, हाँ या ना, आया कि नहीं आया? कितने लोगों ने ऐसे ही सॉल्व किया, किया कि नहीं किया? बोलो। आ गया, गुड गुड, बहुत अच्छे। अगर तुम सिर्फ और सिर्फ ये आंसर लिख करके चले आते हो, अगर तुम सिर्फ और सिर्फ ये आंसर लिख करके चले आते हो तो सिर्फ और सिर्फ आधे नंबर लेकर के आ जाओगे, सिर्फ और सिर्फ आधे नंबर लेकर के आ जाओगे। क्या गलती कर रहे हैं, आधा नंबर सर, आधे कहां से आए, बाकी कहां गया? मैंने कहा एक चीज थोड़ा ध्यान से पढ़ना। मैंने क्या बोला है, मैंने बोला है so that image is formed twice as large as object, image double size की बने। मैंने ये थोड़ी बोला है कि रियल इमेज बने। दोनों केसेस तुमको लेने चाहिए कि नहीं लेने चाहिए? दोनों दोनों केस लेने चाहिए। तो भाई दूसरा केस क्या होगा? अगर तुमने दूसरा केस तो लिया ही नहीं तो सिर्फ पहले ही केस के मार्क्स मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? ऑब्जेक्ट को तुमने सिर्फ और सिर्फ सामने रख करके छोड़ के चले आए। ऑब्जेक्ट को अगर तुमने you distance पर रखा तो वर्चुअल इमेज, ये भी तो केस सही है यार, ये भी तो इमेज ट्वाइस एज लार्ज है। तुमने ये तो कंसीडर ही नहीं किया, तुमने ये तो कंसीडर ही नहीं किया भाई, समझ में आया? चलो भाई कैसे सॉल्व करोगे अब? फिर से भाई लॉजिक, वन अपॉन माइनस, अब मैं साइन कन्वेंशन रख दे रहा हूं, one upon plus two u is equals to one upon minus thirty, minus one plus one by two, तो minus one upon two u, u is equals to fifteen centimetre. ठीक है, आधा जवाब अब तुम लोगों को समझ में आ गया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। चलो क्या बोला है, object is kept in front of a concave mirror as shown in the figure. Concave mirror के सामने रखा हुआ है भाई, ठीक है। और क्या बोला है, complete the ray diagram, ray diagram complete करना है showing the formation of image. अब ये ये डायग्राम तो तुम लोग बना सकते हो, कैसे बनाओगे? कोई भी दो रेज ले लो। अच्छा मैं क्या करता हूं, मैं एक रे पैरेलल ले लेता हूं, ठीक है, तो एक रे पैरेलल ले ली, इसको कहां से पास करा दिया, फोकस से पास करा दिया। दूसरा रे मैं क्या करता हूं, दूसरा रे इधर से ले लेता हूं, ठीक है, और इसको क्या कर दिया, इसको इधर से पास करा दिया।
ठीक है, तो इसकी इमेज कहां बनी? इमेज यहां बन गई। मुझे लगता है तुमको नेचर भी समझ में आ गया होगा, नेचर बिल्कुल सही आ रहा है। ठीक है, this is object, this is image, ray diagram बना दिया। ये रे डायग्राम बनाना सबसे आसान होता है और आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। दूसरी चीज, how will the position and intensity of image be affected if lower half is painted black? अगर मैंने नीचे वाले हाफ को ब्लैक कलर से पेंट कर दिया, मतलब इसको मैंने गायब कर दिया, तो क्या असर आएगा? क्या इमेज नहीं बनेगी? ऐसा होगा? बताओ भाई क्या होगा, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होना चाहिए। सेकंड पार्ट का आंसर तो अब तुम लोग दोगे कि अगर मैंने नीचे वाले पार्ट को ब्लैक पेंट कर दिया तो क्या होना चाहिए? आधी इमेज बनेगी? बोलो आधी इमेज बनेगी क्या? अरे बोल दो जाजू, बोलो बोलो जल्दी बोलो, क्या बनेगी? आधी इमेज बनेगी? पूरी इमेज बनेगी, बस अंतर क्या आएगा? Image will be less bright, पूरी बनेगी लेकिन उतनी इंटेंस नहीं बनेगी, उतनी क्लियर नहीं दिखेगी। अरे वो तो छोड़ दो, अगर इतना सा भी पोर्शन, जब तक मिरर के टुकड़े टुकड़े हो जाए, सोचो तुमने मिरर देखा होगा, अगर मिरर कभी टूट जाता है तो ऐसा थोड़ी कि तुम्हारा मिरर आधी बनती है, इमेज पूरी बनती है। अंतर क्या होता है, बस वो तुम देख नहीं पाते हो। ठीक है, इमेज पूरी बनेगी बट उतनी ब्राइट नहीं बनेगी। ठीक है, तो complete image will be formed, image but less bright will be formed. ठीक है, पूरी इमेज बनेगी लेकिन कैसी बनेगी? ब्राइट नहीं होगी उतनी। When an object is placed at 2f of a concave mirror, what would be the image formed? बोलो भाई, ये क्वेश्चन तो अब तुम लोग बताओगे यार, मैं नहीं बताऊंगा। ठीक है, अब तो तुम लोग कर पाओगे। ऑब्जेक्ट को अगर मैंने f और 2f के बीच में रखा है तो इमेज कहां बनेगी? F और 2f के बीच में रखा है तो इमेज कहां बनेगी और कैसा नेचर होगा? फोकस और सेंटर के बीच में रखा है। ठीक है, कैसी बनेगी image? Magnified, real and diminished और मैग्नीफाइड, मैग्नीफाइड, रियल और वर्चुअल, रियल। ठीक है, गुड गुड, सबको समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे। ड्रॉ रे डायग्राम, ठीक है, ये तुम लोगों के लिए मैं होमवर्क दे रहा हूं, ये तो तुम लोगों को करना है। ठीक है, इस बार निकाल करके देखना कॉन्वेक्स मिरर के लिए, काफी इंपॉर्टेंट, कॉन्वेक्स मिरर के लिए निकालना, तुमको समझ में आ जाएगा कि इस बार Mirror formula जब डायरेक्ट निकालोगे कुछ अलग आएगा। ठीक है, लॉजिक सब कुछ सेम रहेगा, सब तरीका सेम है, बस इस बार कॉन्केव मिरर की जगह मैंने क्या कर दिया है, कॉन्वेक्स मिरर।
Find x so that image and object की डिस्टेंस कोइंसाइड कर जाए। ये डिस्टेंस x है, आपको x mirror और इसके बीच में निकालना है सो that इन दोनों की लोकेशन क्या हो जाए, कोइंसाइड कर जाए। चलो बताना भाई, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कहां पर है, 40 सेंटीमीटर पर, तो इमेज कहां बनेगी, इससे 40 सेंटीमीटर पीछे, दिस विल बी इमेज यहां से, ठीक है। और इसकी डिस्टेंस अगर x है तो यहां पर ये डिस्टेंस बताना, ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा, ये distance will be 40 minus x, अगर ये डिस्टेंस x है तो, ठीक है। फोकल लेंथ इसकी 30 है, तो जरा बताना मुझे, Mirror formula लगाओ, 1 upon u plus 1 upon v is equals to 1 upon f. किसके लिए लगा रहा हूं, ऊपर वाले मिरर के लिए, ठीक है। क्या करोगे, v की वैल्यू 1 अपॉन u, u कितना है भाई, 40 प्लस x, तो 1 upon minus of 40 plus x plus 1 upon v, v कितना है, 40 minus x is equal to 1 upon f, 1 upon 30, ठीक है। सॉल्व कर लेना भाई इसको, क्या हो जाएगा, 40 प्लस एक्स, 40 माइनस एक्स, तो 40 का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर, इसको इधर भेज देना, तो this is minus of 40 minus x, this will be plus of 40 plus x, this is equals to 1 upon 30, ठीक है। 40 से 40 कैंसिल आउट हो गया, x और x 2x बना, तो 60x is equals to 40 minus x square, तो ये क्या बनेगा, x square minus, uh, plus 60x minus 40 is equals to 0, ये आ जाएगा। x की वैल्यू क्या होगी, इसका सॉल्यूशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रही है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या होता है, माइनस बी यानी कि minus sixty plus minus under root of b square minus four a c, sixty का square minus four into forty, four into minus forty, a one है, डिवाइडेड बाई टू ए, ठीक है। ये आंसर हो जाएगा। नेगेटिव वाला आंसर होगा नहीं, सिर्फ पॉजिटिव वाला आंसर होगा, सिर्फ और सिर्फ ये वाला आंसर सही होगा। नेगेटिव क्यों नहीं होगा, x अगर नेगेटिव हो जाएगा मतलब क्या, कॉन्वेक्स मिरर आगे आ गया, वो चीज नहीं पॉसिबल है, ठीक है। चलो भाई, तुमको अब लॉजिक समझ में आने लगे हैं। ये कुछ होमवर्क है जो कि तुमको करके आना है, इतने क्वेश्चन तो तुमको सॉल्व करने ही करने भाई, ठीक है। 7 क्वेश्चन ये हैं, और इसके बाद NCERT पेज नंबर 310 से 316 पढ़िएगा, पूरा रिफ्लेक्शन वाला पोर्शन आपको पढ़ना है, एक एक क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। दूसरा बैक एक्सरसाइज के आपको ये क्वेश्चन है 9.1 2 15, ये 4-5 क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग, और ये क्वेश्चन आपके लिए बेसिकली एक चैलेंजर क्वेश्चन है। देखें कितने लोग इस क्वेश्चन को कर पाते हैं।
ठीक है। और अगर आपके पास इसके बाद टाइम बच जाए तो एग्जाम्पलर कर लेना, अदरवाइज ये तो आपको होमवर्क करना ही करना है, ठीक है भाई। चलो तो अगले lecture में फिर से मिलेंगे। पढ़ाई करते रहें, बहुत जरूरी है कि आप, अ, क्वेश्चन या होमवर्क जरूर करें, हर एक टॉपिक पढ़ें, सारी थ्योरी पढ़ें। All the best, thank you.